कि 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 अब आफ्टरनून गैज आवाज जा रही है सब लोगों को मेरी एक बर आप लोग कन्फर्म करों आवाज जा रही है क्या गुद आफ्टरनून कि ओकए मैं के अपना एक बड़ेंशियर कर रहा हो आप लोग कन्फर्म करना कि स्क्रींशेर हो रहा है यह नहीं हो रहा है है वोग कर का दूलियरा स्क्रींश है ओ रहा है क्या सब लोग को ठीक है ओकी गाइस तो अभी मैं आप लोगों को बताता हूं कि एक्जेक्ली यह शेशन को अभी रखने के क्या में मतलब है आप लोगों को अलड़ी पता है कि जो है ना हम लोग इतने दिनों से सिर्फ एक ही चीज़ सीख रहे हैं क्या सीख रहे हैं फिबुनाची रिटरस्म काम करता हैं कैसे हमारा गॉल्डेंज DON काम करता है जो कि कि समसूपोर्ट।र यौ्पेंद्स का काम करता olun इसके बारे मैं आप लोगों को पता होगा अभी मैंने यहाँ पे क्या किया आप लोगों को बता देता हूं कि जो भी हमारा सा golden zone की strategy है कि अगर market में एक impulse आता फिर retracement आता है तो market golden zone के अंतर इंटर करता है और फिर वहां से reverse करता है इसकी higher probability होती है इस पर मैंने बहुत सारे trades आप लोगों को दिखाये दिये आप लोगों ने समझा आप खुद इस पर trade करते हो बहुत सारे screenshot भी गुरूप में बेशते हों कि से golden zone के अंतर मार्केट इंटर किया और वहां से फिर reverse भी हुआ तो यह logic सब लोगों को clear है कि यह logic ही नहीं पता है कि exactly किस logic का भी हम लोगों यह पूरा का पूरा अल्गोर डिजाइन करवाया है कि लोजिक के लिए रहना golden zone के बारे में आप लोगों को पता है यह नहीं पता है एक बार आप लोगों को तो एक बार आप लोग रिस्पॉंस दिजाएगा तब हम लोगों को यह चीज़े समझ मैं कि आपको पता या नहीं पता है तो जैसा कि आपको पता है कि गोल्डेन चूर में logic explain करता हूं फिर इस logic को किस तरीके से अलगो में convert किया गया है वह मैं आप लोगों को यहां पर बताऊंगा ज्यादा से ज्यादा यह आदे घंटे 30-35 मिनट का यह session होगा अभी देखो मार्केट में जब कभी एक इंपल्स आता है मार्केट में एक रिट्रेस्मेंट आता है करेक्ट रिट्रेस्मेंट बोलो या करेक्शन बोलो कभी मार्केट इस तरीके से उपर नहीं जाता है कभी मार्केट इस तरीके से नीचे नहीं आता है तो मार्केट में यह जो इंपल् से उसे direction में reverse करेगा यह हमें बताता Fibonacci retracement कि exactly किसी भी impulse का retracement कितना हो सकता है तो जो फॉस्ट हमारा होता है वो सरी फॉर सरी 50 से 60% correction होता है मानलो अगर यह हमारा impulse है और हमें इस impulse का retracement पता करना है कि कितना हो सकता है तो उसके लिए हम यहां पर क्या करते हैं अब हमारा क्या होता है कि market जब कभी इस golden zone के अंदर इंटर करता है तो इसके अंदर करने के बाद market reverse करता है इसकी ही यह होती क्यों कि यह जो जोन होता है ने इसको हम कहते है golden zone और golden zone एक strong support और एक strong resistance का काम करता है ठीक है आब इसके बहुत सारे examples है आप इसको देखते होगे मैं अभी से नहीं आसे एक दो साल से शरीव आपको एक ही concept सिखा रहा हूं कि आप सिरीफ इसको ही सिखो और इसी के basis पर आप consistency के साथ ट्रेड करो अगर हम इसको चार्ट पे भी लगाए चलो मानलो ही हमारा बैंक कि निख्टी का चार्ट है तो हमें क्या धूंडना ओता सबसे पहले impulse ढूणना होता है तो यह हमारा क्या low है और यह हमारा high point है तो इसे हम क्या बोलेंगे इसे हम बोलेंगे impulse ठीक है और इस impulse का यह क्या आया retracement आया तो retracement आने के बाद फिर यहां से market reverse हो गया अब यहां से market क्यों reverse हुआ अब इस impulse का retracement आकर यहीं तक क्यों हुआ market यहां से और नीशे क्यों नहीं आया या market यहीं से क्यों नहीं reverse हुआ यहां पर आने के बाद यहां से reverse हुआ ऐसा क्यों हुआ यह हमें बताता फिबोनाची की retracement की exactly जब कभी भी किसी भी impulse का retracement आता तो maximum golden ज्यों तक आ सकता है ठीक है इसका करने के लिए हम यहां पर क्या करते हैं अभी आप देखो कि से अंदर किया और इंटर करने के बाद यहां से market reverse कर गया तो यहां पह जो Market आया आज तो अब हम यहां पर क्या किए यहयो को कनसीड़र किये यहां धाउस हैं में हमने क्वनाची को लगाया थीकन है किया, manually इस tool को लगा कर देखा कि golden tune कहां पर बन रहा है, और जब वहां पर आएगा, तो मैं यहां पर फिर call को buy करूंगा, और exactly इसी logic पर मैंने last day trade भी किया था, Friday के दिन, और इस trade में क्या profit हुआ था, उसका video भी बना कर मैंने YouTube पर already डाला है, आप लोगों ने देखा भी होग अगर इसका और दूसरा example अगर आपको देखना है, तो वो भी मैं आपको यहां पर दिखाता हूँ, मान लो कि यह हमारा क्या है, एक impulse है, और इस impulse का retracement, आखिर market यहीं से क्यों reverse हुआ, market यहां से उपर क्यों ने गिया, यहां से market और नीचा के यहां से उपर क्यों ने गिया यह simple सा question है, तो हमें पता है यह चीज़, कि market में कोई भी एक impulse जो होता ना, उसका maximum जो retracement होगा, वो golden जून तक हो सकता है, तो यह हमारा low point था, और यह हमारा high point था, market यहां पर क्या किया, 50 से लेकर 60% के level के अंदर इंटर किया, और इस golden जून के अंदर इंटर करने के बाद फिर यहां से market reverse किया, तो यहां से जो market reverse किया, तो हम जब market यहां पर रहेगा, तो हम क्या करेंगे, इस low को consider करके, और इस high को consider करके, यह जोन पहले से mark करके रखेंगे, और market जब हमारे buying area के अंदर आएगा, तो हम यहां पर फिर अपने demet account में manually buy करेंगे, call option को, और यहां स जो भी market ऊपर की तरफ गया, वहां पर अपने profit को book करोगे, बट यहां पर हम क्या कर रहे है, इसको manually लगा रहे है, ठीक है, बट algo में क्या होता है, कि algo में logic आपका यही रहेगा, यही low रहेगा, यही हाई रहेगा, और यही हमारा golden zone भी रहेगा, और market जैसे golden zone के अंदर enter कर गएगा, अब यह सब चीज कैसे possible है, वो सारी चीज़े में भी आपको यहां पर दिखाने वाला हूं, तो इसको आप लोग थोड़ा सा ध्यान से समझना, ठीक है, बट अभी आप लोग मुझे एक चीज़ बताओ, कि यह logic understand हुआ सब लोगों को, yes or no? इस logic में कोई डाउट, इस logic में कोई डाउट के निका, आई, जिन, आज सैटरड़े था ना, तो काफी लोग फिरी होंगे, मार्केट भी बन था, इस वज़े से मैं ने यहां पर भी लिया है, ठीक है, बाकी यह record भी हो रहा, कोई नहीं, वाकी यह record भी हो रहा है, इसको मैं YouTube पे डाल दूमा, ठीक है, आप देखिया, ठीक है, चीजों को बस समझना है, कि अब भी देखू, जैसे आप लोग हो, अब भी आप काम भी कर रहो, मार्केट आर्स में आप driving भी करोगे, या जो भी आपका work है, आप कहीं भी पी जा रहा हो, तो आप क्या करोगे, market को watch नहीं कर सकते हो, market को watch नहीं करोगे, golden ज udah time बैट नहीं सकते हो, बट यहां पे हम क्या करें इसी का एक solution है, अब देखो, इस solution को मैंने किस तरीके से reduce कर वाया, इसमें काफे time लगा, ठीक है, इसमें काफी सारा पैसा भी लगा है, वो कैसे बना वो सारी चीज़े मैं भी आपको यहां पर दिखाने वाला और मैं आपको पहले बता रहा हूं कि यह चीज़े अभी तक पूरे इंडिया में किसी ने भी नहीं कर रहा है ठीक है मेरे पास सब्सक्राइबर्स जादा नहीं है आप लोगों को भी पता है बर जितने इसको गलत तरीके से पहले बात है कि मार्केट में एक अल्गो नहीं है हजार तरीकी का अल्गो लोगों ने बनवा रख है इंपोर्ड़न्ट ए कि उस एल्गो को लेने से आपको कोई बैनिफिट नहीं है क्योंकि उस यह की पीछे जो लॉजिक है वो इंडिकेटर बेस्ट नहीं होती है क्योंकि indicator जो होते हैं वो maximum lagging indicator होते हैं यहां पर जो मैंने अल्गो बनवाया है यह एक्जेक्टली golden zone की तरह काम करेगा मतलब मार्केट में impulse आएगा retracement आएगा मार्केट golden zone के अंतर जब तक इंटर नहीं करेगा ना हमारे को buy का signal नहीं देगा वो कैसे अभी मैं आपको इसका पूरा लाइफ प्रूफ दिखाने वालों बट सबसे पहले समझो कि मेनिंग क्या होता है यहां पर क्या लिखा हुआ है और लॉजिक हमारा है फिबोनाची डिट्रस्मेंट का golden zone अब इसमें क्या होता है दो तरीके से मैंने इसको प्रोपर तरीके से डिजाइन करवाया पहला एक indicator-based मैंने इसको डिजाइन करवाया और दूसरा इंडिकेटर-based में क्या होता है इंडिकेटर-based में आपको बाइन सेलिंग का सिगनल देगा ठीक है जो भी हमारा लॉजिक है इंडिकेटर-based में इंडर इंटर करेगा यहां पर बाइं का सिगनल देगा अभी इसका में पूरूफ भी दिखाने वाला हूं आपको यहां पर बाइं का सिगनल देगा और आप इस पर जैसे बाइक सिगनल दिया है हमारे डिमेट अकॉन में क्या होगा यह भाई भी हो जाएगा कॉल ऑप्सन यह भाई हो जाएगा अभी चलो मैं आपको पहले एक बार इसका एक ग्जाम्पल देखाता हूं ठीक है अब इसको थोड़ा सा ध्यान से देखो तो सब्सक्राइब एक बार अपना अकांट चेंज किया हूं तो आप मुझे बताने कि वह वाले क्यूंकि उस पर जो ना ट्रेडिंग होगा प्रीमियम है इसमें अकांट में स्क्रीन शेर हो रहा था जैसे मैंने टैब चेंज किया ठीक है ओके अभी मैं आप लोगों को पर्मिशन दे रखा हूं बस अपने आपको कोई अन्म्यूट मत करना ताकि बैक्ग्राउंड से कोई डिस्टरविंस नहों ठीक है अभी देखो यहां पर क्या है कि यह हमारा सेलिंग का सिगनल दिखेगा अब देखो यहां पर ऑटमेटिक बाई दिखा बट यहां पर इंपोर्टेंट कोशन बनता है कि यह आखिर बाई का जो सिगनल दे रहा यह क्यों दे रहा उसको हम थोड़ा से यहां पर सेटिंग करते सेटिंग में जाते सबसे पहले आप बैं का यह पॉइंट का पता ही किसी को नई पता तो मैं बताता हुम हम अगर पता है तो आप लोग बता कि नहीं पता है ठीक है तो आप सानल करने क्माल records निकाले ना आप चल जाए कि मेंने को किस थामें यदू का का जो average point निकल कर रहा था तो अब यहां पर हमारा हाई और लो है उस हिसाब से हमके क्या समझ भाए कि हमाई एक रेंज मिल गया कि बैंग निफ्टी जो है ना 400-500 पॉइंट का एक दिन में movement देता है ठीक अब 400-500 पॉइंट का movement दिया इट मेंज कि अगर मालो 400-500 पॉइंट मार्केट ऊपर की तरफ गिरा तो 200 पॉइंट जब मार्केट गिरेगा तो यहां पर हमारे को बाई का सिगनल दीखेगा ठीक है 50% उतना ही गिरेगा अब अगर मालो बैंग निफ्टी 200 पॉइंट का एक impulse करता है एक लो पॉइंट और ए तो वो आटोमेटिक गोल्डेंच उनके अंदर इंटर कर जाएगा ठीक है ना लॉजिक समझना बस आप लोग अब यहां पर जो हम बैंग निफ्टी पर इस लॉजिक को सेट किया है वह मीनिमूम 200 पॉइंट कम के हिसाब से भी यूज कर सकते हो क्योंकि इसका सेटिंग इसका मतलब क्या होगा कि मार्केट में जो इंपॉल्स आएगा ना वह मिनिमूम 200 पॉइंट का लो होना चीए और मिनिमूम 200 पॉइंट का हाई होना चीए तो अब यहां पर जो बैंक निफ्टी का एवरेज निकल कर रहा था वह 480 पॉइंट के आया था ठीक है तो अब मैं कि इसका अगर हाफ करो 50% कर करो तो वह कितना होगा 240 होगा तो यहां पर हम जो इसको लिखिए हैं 140 भी लिख सकते हैं आप इसका 300 भी लेकर सकतें को कोई प्रॉबलम नहीं है अब अगर मैं यहां पर 200 लिखा हूं इसका म मतलब मार्केट में जब तक 200 पॉन्थ का एक मूब नहीं आएगा अब जैसे इसका एक example देखों मैं आपको यहां पर दिखाता हूं अब आप इसको थोड़ा सा ध्यान से देखना market में यहां पर buy का signal दिखा रहा है correct है सबको दिख रहा है यह चीज एक बड़ कंफर्म करो आप लोग यह सर नो अब यह जो जोन है इसे ही कहते है golden जोन और यहां पर मैंने फिबोनाची नहीं लगाया यह automatic हमें बताएगा धूंड के कहां पर golden जोन है अब मैं क्या करता हूं यहां पर आपको manually लगा के दिखाता हूं इस low को consider किया और मैं क्या करता हूं एक्जेक्ली इस high को यहां पर यह जो ग्रीन बना वह कहां भी बना यह 0.5 पर संट का लेवल और यहां पर जैसे मार्केट ने फिप्टी पर संट के लेबल को टॉच किया यहां पर हमारे को बाइका सिगनल दिग गया कि यहां पर जो है मैं नहीं पता है तो मैं आपको बताता हूं ऐसे बहुत सारे ब्रीज होते हैं लेकिन यहां पर जो हम लोग ब्रीज करने वाले वह अल्गो बाबा स्टॉक्स का ब्रीज करने वाले हैं अब वह क्या होता है उसका मंथली कुछ मैंटेनेंस चार्ज लगता है 700 775 रूपिस प करना है तो हमारी डीमेट अकॉंट में क्या होगा पता है जैसे यहां पर बाइका सिगनल दिया इसका स्टाइक प्रैस देखो क्या है 47,200 है न तो 100 पॉइंट अंदर या 200 पॉइंट नीच यह हम अपने हिसाब से सेट कर सकते कि कि कितना इंद मनी हमें खरीदना है तो अगर यहां पर बाइग हो जाएगा वह बिरिच के द्वारा जैसे अम ट्रेडिंग वीव को अपने उस बिरिच के थूरू और डीमेट अकॉंट को करेंगे वैसे वह डीमेट अकॉन में क्या होगा यहां पर बाइग हो जाएगा अब जो वाई हुआ होगा वह 200 पॉइंट या 100 इंदमनी है तो उसके लिए हम कुछ प्रीमियम पे करेंगे हो सकता है उस प्रीमियम का प्राइस 400 रहा होगा 300 रहा होगा 200 रहा होगा ओके अब अगर मान लोगो 400 रुपे पर भाई हुआ है तो हम उसमें अपना स्टॉप लोस और अपना टार्गेट पहले से सेट करके रख होगा अब और हमारा जो हमारा टार्गेट होगा और वहाँ से जिकशना का अब यहां पर होगा दिखें संब पर सकति ऐसा सउयर कर रहा है फट्रीमियमा में सब्सक्राइब अभि यहां पर स्टो से artists क reproduction अब閉ट डूट के चार्ट से मतलब बैंक निफ्टी का जो स्पॉट का चार्ट है उसके हिसाब से अब अगर मेरा टार्गेट सौ पॉइंट का है इट मीन्स क्या होता है कि अगर यहां पर मार्केट ने बाई का सिगनल दिया तो यहां से मार्केट सौ पॉइंट ऊपर की तरफ मूब करेगा तो हमारे प्रिमियम में कितना बढ़ेगा आपको पता हुआ कि हम यहां पर किसको कर रहे हैं इंदमने को 100 पॉइंट और 200 पॉइंट तो उसका जो डिल्टा का वैली होता वह 0.6 से लेकर 0.7 होता है तो अगर बैंक निफ्टी 100 पॉइंट उपर की तरफ घूम रहा तो हमार प्लस 15 दिख रहा है बाई यहां पर हुआ और यहां पर टीजी लिखा हुआ मतलब टार्गेट ओके अब यहां पर माइनस 15 हो गया अब यहां पर बैंक निफ्टी का एक लॉट साइज यहां पर एक लॉट के हिसाब से इसको मैंने पूरा कैलकुलेट किया तो यहां पर हमा साथ पॉइंट के हिसाब से हम उसको टार्गेट सेट करें और उतने पॉइंट होने के बाद वह अपने आप एकजिट हो जाएगा क्यूंकि अगर बैंक निफ्टी सो पॉइंट पे एकजिट करा है तो हमारे प्रिमियम में साथ से 65 पॉइंट ही बढ़ेगा और वहां पर प्रॉफिट भी बूख हो जाएगा इसका एक और एकजांपल देखो यहां पर यहां पर यहां पर टीजी मतलब टार्गेट डन हुआ तो यह जहां पर बाई किया ना वहां से आप इसको मिजर कर लो आपको 100 पॉइंट यहां पर भी मिल जाएगा देखो 101 पॉइंट यह ए सेल होगा अब यहां पर स्कॉप लूश भी है अगर मैं वापस से सेटिंग में जाता हूँ तो आपको यहां पर देखेगा किसमें दिखेगा ठीक है अब हमारा टार्गेट कितने पॉइंट का था 100 पॉइंट का तो जो हमारा स्टॉप लोस है वो यहां पर मैंने capture किया, किसके हिसाब से capture किया है, spot के हिसाब से, तो अगर ये start point market bank nifty का spot का chart घूमता, तो हमारे premium में कितना वो नीचे की तरफ जाएगा, उसमें obvious ही बात है, उसका जो market अगर start point नीचे की तरफ जाएगा, तो वो 40-42 point market नीचे की तरफ जाएगा, तो हमारे spot में क्या, premium में क्या होगा, 40-45 point कम हो जाएगा, तो वहाँ पे हमारा उतने point का stop loss हीट हो जाएगा, ठीक है, तो इस तरीके से हम यहाँ पे, अब इसको हम अपने हिसाब से sit कर सकते हैं, कि मुझे कितना point का stop loss लेना है, और कितने point का target लेना है, तो मैं 120 point का यहाँ पे target रख सकता हूँ, अगर मुझे stop loss 50 point का लेना है, तो मैं यहाँ पे 50 अपना stop loss रख सकता हूँ, तो यह totally आपके hand में होगा, कि आप यहाँ पे कितने target रखते हो, और कितना stop loss रखते हो, impulse कितने point का होना चाहिए, वो भी हम sit कर सकते हैं, अब मान लो कि इस strategy को आपको nifty का chart पे लगाना है, तो यह nifty में भी applicable होगा, बस आपको nifty का high and low पता होना चाहिए, कि उसमें कितने point का impulse आता है, अगर आप किसी stock में भी लगाना चाहों, तो वो भी possible है, वहाँ पे आपको 6 point या 7 point का range लेकर चलना पड़ेगा, तो जहाँ पे भी 200 point आपको दिखा रहा था न, वहाँ पे आपको 7-8 point लेकर चलना पड़ेगा, यहाँ पे जो minimum 5 का size में 200 दिखा रहा था, stock में तो 200 point का move होगा नहीं, रिलाइंस में 200 point का move होगा एक दिन में नहीं होगा, जितने point का move होगा उसका आपको पता होना चाहिए, और उसके हिसाब से आप यहाँ पे उस point को डाल दोगे, और यह golden zone पे आपको buy and selling का signal देना है, start कर देगा, और जैसे signal देगा, वो हमारे dmate account में buy and sell भी होगा, ठीक है, अब यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, आपको और important चीज़ देखाता हूँ, इसमें एक और benefit है कि, आप क्या कर सकतो, अपना entry session fixed कर सकते हो, कि आपको कितने बज़े से लेकर, कितने बज़े तक entry करना है, अब यहाँ पे entry session क्या है, 9 बज़े 15 मिनट से लेकर 3 बज़े तक, इसका मतलब यह होता है, कि market में जो हमारा entry होगा, वो 9 बज़े से लेकर 3 बज़े तक ही होगा, इसके बाद अगर हमारे को trade मिलता है, तो नहीं होगा, अब अगर मान लो कि नहीं, मेरे को जो हैंना, 2 बज़े तक ही entry चाहिए, तो कोई बात नहीं है, आप यहाँ पे 2 बज़े का set कर दो time, अब जो आपको entry देगा ना, वो 9 पंदर से लेकर 2 बज़े तक ही entry देगा, 2 बज़े के बाद अगर कोई entry होगा ना, कोई बी trade entry नहीं होना चाहिए, यहाँ दो बज़े से पहले सारे trade कुलोज हो जाने चाहिए, तो आप यहाँ पे अपना time 2 बज़े का set कर दोगा, जैसे 2 बज़े का आपका जो भी open order है ना, सब का सब कुलोज हो जाएगा, तो यह भी आपके पास क्या है, एक proper benefit है, I hope अभी आपको यह चीज़ अच्छे से clear हो गया होगा, कि यहाँ पे आप entry session भी fix कर सकते हो, अपना exit session भी fix कर सकते हो, even आप अपना target भी set कर सकते हो, अपना stop loss भी set कर सकते हो, और यहाँ पे आपको filter, अभी मैं आपको back test का result दिखाऊंगा, कि आपको कितने तारिक से कितने तारिक तक का result दिखना है, उसके बीच में market ने कितने trades दिया है, कितने में profit हुआ है, कितने में loss हुआ है, वो सारी चीज़ भी मैं आपको यहाँ पे दिखा सकता हूँ, अभी बस आप यह समझो कि यह किस तरीके से signal दे रहा, और यह किस तरीके से work कर रहा है, ठीक है, I hope अभी आपको यहाँ पे यहाँ पे यह चीज़ क्लियर हो गया हुगा, अभी देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ, time exit, अभी यहाँ पे इस candle का time देखो, क्या 3 बज़े है ना, और हमने और यहाँ पे setting में क्या गया था, कि 3 बज़े के बाद हमारा कोई भी market में order नहीं होना चाहिए न, 3 बज़े से 3 बज़े के 5 मिनिट में हमारा exit होना जाना चाहिए, इसलिए इस red candle पे time exit हो गया, इसके बाद market ऊपर की तरफ गया, कोई दिक्कत नहीं, इस्क्रीन नहीं दिख रही है, बागी लोगों को दिख रहा है, इस बागी लोगों को दिख रहा है, एक बाद आप left करके वापस से rejoin करो, आपको दिखेगा, तो अभी जो मैंने यहाँ पर आपको logic सिखाया, और जो दिखाया, यह clear है यहाँ इसमें आप लोगों का कोई डाउट, कि नहीं काभी, yes or no, अगर नहीं है तो no बोल दिजे, है तो हाँ बोल दिजे, no sir, ठीक है, डाउट नहीं है तो फिर मैं अभी क्या करता हूँ, आपको और important चीज़े कुछ दिखाता हूँ, ठीक है, अब देखो, मैं आपको यहाँ पर इसका result दिखाता हूँ, अब यहाँ पर देखो कि, अब result यहाँ पर आपको देखेगा इसका, result कैसे देखता हैं, हम यहाँ से जाते हैं, overview में, ठीक है, अब यहाँ पर हमें देखना है, पहले हमें हमारा question है कि, हमारे को कितने दिन के result देखना है, तो हम यहाँ पर अपना time set करेंगे, कि हमारे को result देखना है, मैं अभी आपको सिर्फ April महिने का दिखा रहा हूँ, तो April यह expiry to expiry चलेगा, ठीक है, क्यूंकि bank nifty का जो expiry होता है न, उसके बाद नहीं तो अगर आप इसको expiry to expiry लेके नहीं चलोगे, तो फिर आपको क्या होगा न, result बहुत बेकार दीखेगा, तो हमारे को हमेशा expiry to expiry लेके चलना है, तो Thursday के दिन हमारा क्या होता है, वेडनेस दे के दिन हमारा bank nifty expire हो जाता है, चार तारिख से हम इसको क्या करते हैं, start करते हैं, ठीक है, तो हम क्या करते हैं, चार अप्रिल से मैं इसका भी back test करके result देखने वाला हूँ, please mute कर लिजे, okay, sorry, आवाज आ रही है सब लोग को मेरी, ठीक है, ओके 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 मैं लेफ्ट कर गया था, पता नहीं कैसा है, ठीक है, one minute, please mute कर लिजे, क्या ना में आपका, विराज चौधरी, ठीक है, इस्क्रेन दिखा रहा है न, yes sir, okay, ठीक है, अभी सब लोग अपने आपको mute करके रखेगा, मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है, अब यहां पर मैं जो आपको रिजल्ट दिखा रहा हूँ, वो चार अपरिल से देखा, चार अपरिल से स्टार्ट किया हूँ, और जो हमारा इन डेट है, वो 25 अपरिल, मतलब 10 दे की दिन हमारा मंथले एक्सपार ही होगा, तो मैं यहां पर आपको 25 तक का दिखा रहा हूँ, और जैसे मैं यहां पर ओक्की किया हूँ, आपको यहां पर रिजल्ट दिखेगा, अब आप देखो, अब यहां पर एक और चीज आपको समझना परेगा, कि हम कितने पैसे से ट्रेड कर रहे हैं, मान लोग कि मेरे पास कैपिटल है, बीस हजार रुपे है, तो मैं यहां से कैपिटल डालूगा, इनिसियल कैपिटल बीस हजार रुपे, ठीके, और यहां पर आपका order size, order size bank nifty में, एक lot में 15 quantity होता है, तो हम यहां पर 15 डालेंगे, ठीके, हम 20,000 से start कर रहे हैं, और हमारा जो trade होगा, वो स्रीफ और स्रीफ एक lot में होगा, तो हम यहां पर यह भी sit कर सकते हैं, कि आपको कितने lot में trade करना है, और उसके बाद हम क्या करते हैं, यहां पर ok करते हैं, अब जैसे हम ok करेंगे, तो यहां पर हमारे को क्या दिखेगा, proper result दिखेगा, अब देखो, यहां पर आपको net profit दिख रहा है, दिख रहा है सब दोगों को, ठीके, तो इस logic के हिसाब से, जो हमने अभी यहां पर system पर generate किया है, golden zone के strategy को, उसके हिसाब से, जो हमारा net profit बना है, चार अपरिल से लेकर अभी तक वो इस system के, इस logic के हिसाब से, 16,345 रुपे का बना है, और total number of trades कितने हैं, वो 34 trades आ हैं, और accuracy क्या है, 58%, ओके, और यहां पर देखो एक चीज़ दिख रहा, maximum drawdown, maximum drawdown का मतलब होता है, कि जब आपके यह पूरा महीना trade चला है, तो एक time ऐसा था, जहां पर आपके डीमेट आकॉन में, 3249 रुपे माहीनस था, मतलब अगर आपने 20,000 आड के, तो जिसमें से, 3249 यह जो आपका maximum drawdown होना चाहिए, वो आपके initial capital से हमेशा कम होना चाहिए, अगर यहां पर maximum drawdown 32,000 दिख रहा, तो आपका capital अगर 20,000 है, उसमें से अगर आपका 4000 loss हो भी गया, पूरे महीने के अंडर में कहीं पर भी, तो आपके अपके 16,000 है, तब उस 16,000 से आपका दूसरा trade हो पाएगा, लेकिन अगर मान लो यहां पर आपका capital 4000 है, तो 4000 में अगर आपका 32,000 loss हो गया, तो 800 ही demate account में बचया, तो 800 से फिर आपको जो दूसरा trade होगा वो execute ही नहीं होगा, क्योंकि वो fund नहीं है, उसके बज़े से order reject होने लगेगा फिर आपके demate account में, तो हमेशा होना अची है आपके initial capital, तो अगर 20,000 में से 32,000 चला भी जाएगा, तो कोई problem नहीं है, हमारे पास क्या है, हमारे account में 17,000 बचेगा, तो 17,000 से हमारा दूसरा trade तो होई जाएगा, और एक lot में यह तो 17,000 लगता नहीं है, एक lot में हमारा 5-6,000 लगता है, तो आप यहां पर 10, 10,000 से भी इसको कर सकते हो, 10,000 में अगर आपका 32,000 चला भी जाएगा, फिर भी आपके account, 4,000 भी गया, फिर भी 6,000 बचा है, तो 6,000 में आपका एक lot bank nifty का buy हो जाता है, और average trade का जो आपका profit है, वो 480 रुपे का है, ठीक है, तो यहां पर आपको सारी चीज़े दिखेगे, क अगर 4 तारिक समय ने start किया, और तो इसको 4 तारिक से आज तक पूरा trade करना परेगा, बीच में अगर आपने एक दिन भी छोड़ दिया, तो उस दिन का trade खतम, फिर आपका पूरा का पूरा system भिगर जाएगा, तो हमारे को पूरा महीना trade होना चीए, अब important है कि trade तो आपको और वागरा नहीं लगाना पड़ेगा, कि आप bank nifty का यहाँ पे भी trade चलता है, अल्गो के थुरू, आप भी bank nifty में trade करेगा, तो फिर profit and loss differ करेगा, ठीक है, अब यहाँ पर देखो एक option दिखरा, list of trade, मैं जब इस पे trade पे click करूँ हूँ आना, तो यहाँ पे हमारे को क्या ह या long हूँ वो सब आपको यहाँ पे दिखेगा, आपको देखो, यह 21 जो trade था, buy हुआ था, कितने तारिक को, 9 बच के 15 मिनट पे ही यह हमारा buy दे दिया था, उके, उसके हिसाब से, अब यहाँ पे देखो, आपको loss हुआ था, मतलब इसमें आपका SL गया था, exit long SL चला गया, तो इसमें आपको 900 रुपे का loss हो गया, अब इसमें देखो, आप यह buy हुआ long कितने बचे, 10 बच के 24 मिनट पे और 11 बच के 18 मिनट पे यह exit हो गया, मतलब PG, मतलब target done हो गया, तो इसमें आपका profit कितना हुआ था, 15 सु रुपे गया, तो हमारा loss और profit यहाँ पे fixed है, आपको क stop loss, तो market आपको इसी यही चीज दिखाए गई, मतलब आपका जो target और stop loss है वो इसके हिसाप से है, आप यहाँ पर देखो, आपको मैं दिखा देता हूँ, आपका target कितना है, stop loss कितना है, start point, तो आपको 900 और 1500 रुपे का यहाँ पे range दिखेगा, 900 का loss होगा, तो 900 और जहाँ 500 से कम का profit दिख रहा, उसमें time exit हुआ होगा, अब यहाँ से आप क्या कर सकते हो, इस data को export कर सकते हो, अब यह data आपके trading view में export नहीं होगा, क्योंकि आपका normal वाला होगा, लेकिन मेरा किया है, मैंने इस पर premium ले रखा trading view गा, तो premium में क्या होता है, आप इसके data को export कर सकते हो, ठीक है, export जैसे मैंने किया न, अब इसको मैं open करके भी मैं आप लोगों को दिखा सकता हूँ, यह details भी आपको लोगों को मैं share कर दूँगा, यहाँ पर सारे trades जो दिख रहे थे, यहाँ पर सारे trades जो आपको दिख रहे थे, इसमें आपको यह, आपको वहाँ पर दिखेगा 9 बच के 15 मिनट पर मालो, यह दूसरा trade है, ठीक है, इसमें हमारा क्या हुआ, sell हुआ था, कितने बचे, 11 बच के 12 मिनट पर, और target done हो गया था, 11 बच के 33 मिनट पर, यह कब का trade है, date देखो, 4 अपरील का date है, तो मैं क्या करता हूँ न, यहाँ पर 4 अपरील का आप लोगों को आपको जिस date का देखना होगा, अभी देखो, यहाँ पे भी क्या हुआ है, मार्केट में, impulse आया, गोल्ड एजन के अंदर इंटर किया, यहाँ से मार्केट रिवर्स किया है, ठीक है, 4 अपरील का मैं आपको दिखाता हूँ, यह 12 अपरील है, 12 अपरील, जस्तों सकें, 10 होना था, यहाँ पे आपको इसी तरीके, अब यहाँ पे यह जो ट्रेड है, यह प्रोपर और प्रोपर हमारा एल्गो बेस्ट है, यहाँ पे हमारे को मैनुवली कुछ करना ही नहीं है, यह हमारे क्या था, impulse रिट्रेस्मेंट, यहाँ पे मार्केट ने ट्रिगर किया, मार् प्रोफिट में है या नहीं है, वो हमारा important करता है, 8 April, 4 April का wait, यह रहाँ 4 April का, ठीक है, अब 4 April में हम time देखेंगे, जो हमारा trade का timing था, वो कितने बज़े का trade था, यह हमारा 4 April का है, अब आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, अब यहाँ पे इसको देखो, मैं इसको क्या करत हूँ, जो माउट करता हूँ, आपको दिखेगा, हमारा selling का कहाँ पे दिख रहा है, इस जगह पे यह क्या हुआ, यहाँ पे आपको selling का signal दिख रहा है, ठीक है, और यहाँ पे हमारा TG मतलब target दाना है, तो यहाँ पे जो हमारा sell हुआ, वो कितने बज़े candle में हुआ, 11 बच के 12 मिनट पे, तो हम यहाँ पे देखते हैं, जो अभी हम यहाँ पे list of trades देख रहे थे, 4 अप्रील वाला, तो 4 अप्रील वाला एक बार हम यहाँ पे list देखते हैं, जस्त आप सके है, यह total दूसरा trade था न वो, दूसरा trade पे जाते हैं, वापस नीचे, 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 मिनट पे हमारा entry हुआ था, और यह candle मैंने आपको दिखाया, नीचे time देखो, 4 अप्रील, 11 बच के 12 मिनट पे sell का signal दिया, और यहाँ पे target कितने बज़े हिट हुआ, 11 बच के 33 मिनट पे, अब यहाँ पे देखो, TG मतलब target done, 11 बच के 33 मिनट पे, इस trade में profit कितना हुआ, 1500 र आया, तो हमारे premium का price 60-65 पॉइंट अल्रेडी बढ़ जा हुआ, तो उतना point हमारा exit हो जागा, यहाँ पे हमारा profit भी book हो जाएगा, ठीक है, तो इस तरीके से यह चीज़ work कर रहा है, और यह जब मैंने, अभी देखो, इसको मैंने proper first time बनवाया, बस जो मेरा coder है, जो इसको पूरा code करके मुझे दिया है, हर एक strategy का एक code होता है, ठीक है, अब यहाँ पे जो आपको दिखरा रहा है, यह सारे का सारे, इसका एक code है, अगर आप बोलोगे ना, तो अब important क्या होता है, इसी code की value है, यहाँ पे जो आपको दिखरा है, source code, अब इसी code की value है, उसने क्या कि दिया वो एक बहुत awesome चीज़ बना के दिया यहां पर हमारे को manually कुछ नहीं करना automatic सारी की सारी चीज़े होगे ठीक है last day भी हमारे को यहां पर trade मिला अब अगर हमें चार्ट देखना तो आपको premium लेना परेगा आपको यह चीज़ पता है इसका ओलेडी मैंने premium ले रखा है तो मेरी मर्जी मैं कहीं सभी इसका result देख सकता हूं मैं आपको दिखाता हूं मालो मुझे January से लेकर आज तक का result देखना है तो मैं क्या करूंगा यहां से January गया Wednesday को expire हो गया होगा Thursday से चार तारिक से फिर हमारे स्टाट हुआ तो चार जनवरी से 25 अपरिल तक का में आपको यहां पर ट्रेड्स दिखाता हूं अब यहां पर आपको सारे ट्रेड्स दिख जाएंगे अब देखो यहां पर आपको टोटल नंबर ऑफ ट्रेड्स कितने है 34 आपको टोटल प्रॉफिट कितना है अंठावन हजार रूपया एक्कुरेसी कितनी है 43 परसंट ही ओनली है लेकिन आरर कितना है वन इस्टू थू थी का आरर है यही सबसे बड़ा इंपोर्टेंट है औ अगर आपको तीन महीने लगाता ट्रेड करने तो आपका मैक्सिम डोड़ाउन कितना दिख रहा है 9776 का दिख रहा ना तो आपकी डिमेट अकांट में इतना कैपिटल होना चाहिए कि अगर आपका 97 रूपया चला भी गया है उसके बाद भी एक लॉट बाइसल होना चाहि अब देखो अगर मैं ट्रेड अभी कितने से कर रहा था 15 से अब जैसे मैं यहां पर इसका क्वाइंटिटी 30 कर दूंगा प्रॉफिट और लॉस हमारा डबल हो जाएगा अभी आपको 58000 दिख रहा था अभी देखो आपको एक लाग सम्टिंग दिखेगा कि देखो एक 20,000 चले तो आपका आकाउंट 0 हो गया तो जब आपका ऑकाउंट ही 0 हो जाएगा तो बाकी आगे यहीं पर पर फिर चला बकी बाकी यहीं बहाएं तो मैक्सिम मगैं तो कुछ सेम रहेगा maximum drawdown 19,000 हो गया 10,000 फिर भी हमारे पास है क्योंकि initial capital हमारे पास कितना था 30,000 का average profit 339 per trade अब यहाँ पर जब हम list of trade में जाएंगा तो 344 आपको दिखेंगे total आप यहाँ से export कर सकते और export करने के बाद आपको 344 का 344 आप देख सकतो each and average trades आपको date by date यहाँ पर दिखेगा क्योंकि यह पूरा का पूरा automatic है इसको manually backtest करना बहुत complicated है manually backtest आप कितना करोगे एक घंटा दो घंटा पांच घंटा दस घंटा इससे एक महीन ने backtest करने से भी क्या आपको यहाँ पर पूरा तो profit भी 3000 का होगा ठीक है अब अगर देखो 342 वा ट्रेड हमारे को कब मिला है 19 अपरिल को मिला है तो 19 अपरिल का यहाँ पर आप जाके इस trade को भी देख सकतो अब यहाँ पर क्या हुआ लॉंग बना है तो मैं आपको 19 अपरिल का ट्रेड देखाता हूं यह हमारा 19 अपरिल एक बच के 18 मिनट का यह वाला है तो इसको मैं आपको जूम करके दिखाता हूं आपके सामने है हार एक चीज़ इसको मैं जूम आउठ किया आपको यहाँ पर दिख रहा है एक बच के 18 मिनट का यह वाला कंडल नीचे देखो Friday 19 अप्राइब दोहार चॉबिस यहां पर आप एक दिपू एकजक्ली ट्रू कॉपी आपको अपकी डीमेट को आपको पड़ेगा उसके लिए आपको करना पड़ेगा आपने डीमेट अकॉण को बिच के कि बिल्कुल अभी देखो मैं भी फिबुनाची को फॉलो करके ट्रेड करता हूं लेकिन मुझे भी लॉस्स होते हैं बिल्कुल अगर एक्जेक्ट हम बात करें तो महीने में मेरा कितना होता है 3012 कभी 28 3031 इसी तरीके से लेकिन यहां पर क्या है कुछ हमें नहीं करना उप्लिकेशन भी नहीं नहीं देखना और सिस्टम को साइकलोजिय्ज नहीं है भाई सिस्टम को नमबर चरेगा बैच करेका से लोगा अगर हमारा यहां पर अब हम मैनुली क्या कर रहेते हैं अगर हमें 200 का प्रॉफित दिखाए 500 का प्रॉफित दिखाए भूक कर ले ले वह लेकिन इसमें तो stop-loss है इसका psychology काम ही नहीं करेगा यह stop-loss को काटेगा ही नहीं यह stop-loss touch हुआ exit कर देगा position को तो यह एक system को generate करवाया है पूरा का पूरा question कैसर हां देखो यहां पर मैं ITM price ही इसको देखो अब मैं जो trade करता हूं वह ITM पर ही trade करता हूं नहीं मैं system जो आपको दूंगा ना वह ITM वाला ही होगा यहां पर ATM नहीं होगा क्योंकि अगर हम ATM पर trade करेंगे ना तो वहां पर हमारा profit कम होगा और पूरा जो यह आपको मैंने रिजल्ट दिखा है वह match नहीं करेगा क्योंकि ATM का जो दिल्टा का value होता ना वो 0.45 या 0.5 होता है तो बैंक निफ्टे अगर 100 पॉइंट मॉव कर रहा है तो हमारा जो प्रीमियम का प्राइस होगा वो 45 पॉइंट ही मॉव करेगा पचास पॉइंट ही मॉव करेगा ठीक है तो वहां पे वह थोड़ा से आपका सब्सक्राइब हो जाएगा इसलिए हमारे को पूरे विक ट्रेड करना है तो हमें यहां पे जो है न हमेशा इंद मनी का प्रीमियम लेना है बिल्कुल जाएगा ना 50 पर संट अभी यहां पर बहुत सारे आसे भी ट्रेड चुझे आपको इसमें अर्व तिन में आपको यह DRU करता हूं ठीक है मैं input में जाता हूं और इसका range जो है ना प्लीज एक बार mute कर लो जहां से भी आवाज आ रहा है इसका range जो है ना मैंने 300 पॉइंट किया 240 से और किया ठीक है अब जैसे मैंने यहाँ पे 300 पॉइंट किया अब यहाँ पे हमारा buy and sell थोड़ा सा different होगा ठीक है और इसका भी मैं क्या करता हूँ एक बार इसको change करता हूँ कि इसका भी setting में यहाँ पर क्या करता हूँ change करता हूँ कैसे होगा मैं आपको बताता हूँ market में क्या हुआ यह एक impulse आया इसका retracement गया यह हमारा golden zone है यहाँ पर सेल का signal दिखा market ने सेल किया है यहाँ पर मार्केट नीचे की तरफ है यहाँ पर आपको टीजी दिख रहा है यहाँ पर क्या हुआ टार्गेट हो गया ठीक है तो यहाँ पे आपका क्या होगा इस तरीके से यह वर्क भी करेगा ही वन सेंग्ए डूइइथ्याइक अ HRS भी कि मैंने किस में डाले ओकंभा है रीस्वे डाले हैं और कि इसमें मेरा जो रेंज़ वो कितने प्रएंट का का प्राइस यहां से 140 पॉइंट नीचे की तरफ गी रहा है तो यहां पर जो 200 पॉइंट इन दमनी का पूट ऑप्शन भाई होगा क्या उसमें 60.70 पॉइंट नहीं मिलेगा अब खुद बताओ मिलेगा या नहीं मिलेगा अब यहां पर देखो यह बाई का सिगनल दिया अभी मैंने यहां पर क्या क्या पता है जो मेरा स्ट्रेटेजी था मैंने उसको आफ कर दिया श्रीफ जो हमारा इंडिकेशन बेस्ट था जो जिससे और एक्जिक्यूट होगा उसको अन रखा तो आप देखो नीचे आपको बै लोजिक दिखेगा बइनैन गर्जिक झा जो हमारा लोजिक है उसके हिसाब से लेकिन उसमें बैक defic्ट आप नहीं कर पावगे ई därाप यह नहीं कर Cheese यह हमारा strategy based है ठीक है यह जो हमारा strategy based है अब यहां पर हम backtest भी कर सकते हैं पूरा का पूरा हम देख सकते हैं कि कितना profit हुआ कितना loss हुआ क्या हमारा maximum drawdown गया accuracy कितना total number of trades कितना है वो सब आपको यहां पर दिखेगा ठीक है तो दो तरीके से है यह एक तो strategy based है और एक क्या है एक है हमारा indication based अब जैसे आप इसको किसी को भी यूज कर सकते हो जरूरी नहीं कि आपको indication based ही करना या strategy based है अगर आपको backtest करना है तो आप indication strategy based वाला देख सकते हो और अगर आपको सिर्फ order execute करना आपको पता है कि यह चीज हमको backtest नहीं करना direct entry exit होना चीए तो वह भी यहां पर है अब यह कैसे आपको देख सकते हैं यहां पर इसका एक source code होता है अभी मैं आपको बचाता यही source code आपको provide के जाता है और यही source code आपको strategy tester आएगा ठीक है यहां पर एक button आएगा आपके पास अगर मैं इसको off करूं इसको मैं off कर दूना just a second अगर मैं इसको off कर दूं तो यहां पर क्या है load your strategy हम load your strategy पर click करेंगे प्रेशनल में देखो मैंने दो जो बनवाया वह आपको यहां पर दिखेगा एक जो हमारा strategy based है यह वाला और एक जो indication based है यह वाला दोनों को मैं add to fabric कर देता हूं यह हमारा दो important चीज़ है यहां पर भी आपके ट्रेडिंग होई पी मैं इसको यहां पर क्या करूं और source code को simple आप यहां पर किया चीज़ कि अधिए पाय और चीप यह फेल होती है ना इसमें तोपलोस भी होते है ना उसमें सारी के सारे profit थोड़ी हीट हो रहे इसमें stop loss भी हो रहे आपने ध्यान से नहीं देखा देखो अभी मैं क्या गरता हूं आपको नीचे दिखाता हूं कहीं बह है और यह भी सबसे latest trade है तो यहां पर देखो आप चार्ट पर भी आपको दिखेगा अब यहां पर stop loss कैसे गया है यहां पर stop loss गया कि market ने यहां पर क्या दिया buy करने का signal दिया ठीक है यहां पर market ने इसके closing पर buy हो गया उसके बाद यहां से जो हमारा long buy हुआ है ना but market तो इ मैंने इसको पूरा analyze किया तो मुझे एक चीज़ समझ में आ गया कि यहां पर जो entry बन रहा है यह exactly candle की closing पर बन रहा है तो market golden zone के अंदर इंटर कर रहा है market यहां से reverse होकर यहां पर closing दे रहा तो यहीं पर entry हो गया उसके बाद market यहां से start point नीचे की तरफ गया तो market है तो technically मैंने उसको बोला कि जो हमारा entry होना चाहिए वह entry closing पर ना होकर exactly market जैसे golden zone के अंदर trigger करेना वैसे ही हो जाएगा ठीक है तो जो हमारे को वह main वाला बना कर दिया यह वाला main वाला बना कर दिया तो अभी आप यहां पर देखो यह जो buy का signal है exactly इसके trigger पर हुआ है इसको touch के य यह buy हो जाएगा automatically यहां पर यह जैसे golden zone को buy किया यह trigger हो गया फिर यहां से market उपर की तरफ गया stop loss अगर हमारे premium में decrease होगी होगा start point तो हमारे stop loss हो जाएगा ठीक है अब यहां पर देखते हैं कि अगर इसके closing पर यह हमारे stop loss हो गया लेकिन इसमें क्या हुआ ट्रिगर किया और यहां से market मूव कर गया तो यहां से हमारा क्या हो गया target हो गया और पलस इसमें हमारा stop loss trailing का भी method है हम अपने stop loss को trail भी कर सकते हैं 20.30 के हिसाब से ठीक है इसमें कम से कम कितना capital लगता है देखो आप पी डिपेंड़ करता है आप मालो आपको bank nifty में स्रीफ एक lot में trade करना तो अब հह थे यहां के लोगोफ हो ज़ desafoney करता हुं अब मालों आपके 10,000 के capital से trade कर रहा है तो मैं okay कर रहा हूं और मैं जाओंगा अभी यहां से overview में मैं overview में गया तो आपका maximum drawdown यहां पर क्या दिख रहा है 23,000 का दिख रहा है अब यह जो 23,000 का इसलिए दिख रहा है अब मैं इसको okay किया अब आप देखो यहां पर आपका maximum drawdown क्या दिख रहा है 4,300 दिख रहा और profit क्या दिख रहा 15,000 मतलब 4 अपरिल से लेकर 19 अपरिल तक को जो trading session हुआ है उसमें अगर कोई 10,000 capital लगा कर trade कर रहा है तो total buy trade system में generate किया है और उस buy trade के हिसाब से यह हमारा profit बना इतने percent की accuracy है और इतना maximum drawdown किया है और average trade में इतना profit हो रहा है अब यह maximum drawdown जाने के बाद आपके account में कितना बचा 6,000 के आसपस बचा 5,700 रुपे के आसपस तो जो 5,700 बचा उसमें हमारा 2 lot अगर buy हो जाएगा तो बहुत अच्छी बात है अब यहां पर quantity मैंने कितना डाला 30 डाला है तो हम quantity यहां पर 15 डालेंगे फिर आपको trade जो है न एक lot में करना पड़ेगा क्योंकि 5,700 रुपे से आपका 2 lot buy नहीं होगा तो फिर आपको quantity पन रखना अब आपको जो यहां पर result दिख रहा है अब आप अगर शरीफ एक lot से trade कर रहे हो आपका capital शरीफ 10,000 है तो आपका maximum draw on कितना जाएगा 2,171 रुपे जाएगे तो अगर 2,000 चले भी गए फिर भी आपके बास 8,000 रुपे बचेंगे तो उस 8,000 से आप अगला trade कर सकते हो तो आपका total profit कितना बना 75,000 रुपे का मतलब 75% का return accuracy 50% average trade में जो profit होगा वो कितना दिख रहा है 343 रूपी टोट profit आपको 1500 दिखेंगे loss आपको स्रिफ 900 दिखेंगे क्योंकि हमारा loss fixed है इसमे loss हमारा change ही नहीं है और अगर आपको 1500 से कम profit दिख रहा है कहीं पे तो वहाँ पे हमारा time exit होगा देखो अगर यहाँ पे 693 का ही profit है तो तीन बज़े time exit होगी है तीन बज़े के बाद system में order ही नह ठीक है समझा है कि और क्या question है sir क्या यह हम 5 मिनट और 15 मिनट टाइम फ्रेम पे चलता है क्या बस यह सारे टाइम फ्रेम पे चलता है बस आपको range पता होना चाहिए अभी मैंने तीन मिनट पे लगाया तो हमारा range क्या है 200 पॉइंट का 300 पॉइंट का ठीक है अब अगर आप इसको क्या करोगे 5 मिनट या 15 मिनट पे लगा होगे तो आपको वहां पे आपको range perfect पता होना चाहिए कि 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे कितना market ऊपर जाता है और उसका retracement होता है तो अगर हम 5 मिनट की टाइम फ्रेम की बात करेंगा तो वहां पे हमारा मार्केट में मैं आपको 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे भी दिखाता हूँ अब यह तीन मिनट था ना तो मैं क्या करता हूँ इसको 5 मिनट करूँगा तो इसका पूरा का पूरा जो फिर हमारा range है वह चेंज हो जाएगा और जो हमारा प्लस profit and loss का है overview हो वह भी हमारा पूरा चेंज हो जाएगा तो लेकिन जब आप इसको 5 मिनट पे चेंज करके ट्रेड कर रहे हो तो आपको profit 8800 का हो गया एक ट्रेड और एक्स्ट्रा आगया एकुरेसी 52% की और maximum डौड़ाउं शरीफ 2,000 रुपे का ठीक है तो आप इसको 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे भी यूज करो 5 मिनट पे क्या हो है क कि आपके ट्रेड थोड़े से उसी एवरेज उतना ही आएगा बट आप देखो कि थोड़ा सा profit बढ़ गया जब profit बढ़ रहा है इसका मतलब क्या हो रहा है कि तीन मिनट की comparison में 5 मिनट पे हमें ज्यादा बेटर रिजल्ट दिख रहा है तो हम इसको 5 मिनट पे ही यूज करे आपको टाइब प्रेम के हिसाब से 5 का साइज चेंज करना पड़ेगा अगर मैं बैंक निफ्टि टाइं व्रेम कर दूँ किया डेलि टाइम फ्रेम पर बैंक निफ्टि स्रीप दोहीus ख्माइंडि आएज Cool याटा है तो जब उसका देखना पड़ेगा कि डेली टाइम फ्रेम पर उसका कितना इंपुल्स आ रहा है वहाँ पे आपको हो सकते हजार पॉयंट का एक इंपुल्स आता होगा या 15 को फिर आपको उसके हिसाब से वो सेट करना परेगा ठीक है क्लियर हुआ गया और कोई डाउट इसके अलावा पहले आप यह बताओ कि चीज समझ मैं कि एक्जेक्टली क्या है अब समझ आ गई कि बहुत जबर्टोस की ज़ेस है जो हम लोग का साइकलोजी खराब होता है अब मेरे साइट जा रहा है अब मार्केट महां से रिपर्टोस करें यह जिए जह बहुत भाटी बड़ा सीजी है अब जिसमें भी ट्रेड करते हो ना उसका बस आपको हाई एंड लो पता होना चीज तो वो आपको NSE के website पे historical data मिलता है ठीक है आप वहाँ से historical data निकालोगे और उसके बाद आप कितने दिन का range देखो सबसे पहले तो आपको पता होना चीजिए कि उसमें high क्या लग रहा है और उसमें low क्या लग रहा है मानलो bank nifty है तो उसका जो मैंने range निकाला वह 480 point का average range निकल रहा है तो 480 point का half करे कितना होता है 240 point तो मतलब हम अगर 240 point का impulse दे रहे तो उसका retracement जो आ रहा है वो कितना आ रहा है 120-130 point का आ रहा है और वापस से market में एक नया impulse golden zone से create हो रहा है तो अगर आप इसको निफ्टी में लगाना चाहते हो तो निफ्टी में फिर क्या करोगे आपको निफ्टी का रिंज पता होना चाहिए तो निफ्टी का रिंज अगर आपको पता है exactly तो आप उतने point का 5 size डाल दो चलो मैं काम करता हूं आपको निफ्टी के चार्ट पे मानलो 2000 रुपे का आने वाला था stop loss 12 होने के बाद और आपको दिखा कि मेरे को 500 का ही profit आपने उसको book कर लिया तो फिर at the end of the month जो आपको algo result दिखा रहा है वो result आपकी Demet account पे नहीं दिखेगा क्यूंकि आपने उसमे छेरखानी कर दी आपने बीच में उसको card दिया ठीक है औ और अगर stop loss market hit कर रहा है आपने stop loss system से card दिया तो फिर वहाँ पे आपका risk आपकी गलती हो जाएगी फिर वहाँ पे alco की कोई गलती नहीं होगी क्यूंकि alco मानलो आपने 200 पे खरीदा 180 का SL है market 185 पे आ गया 5 point SL से बचा है अब आप बोलतों यार 5 point में SL कटने वाला मैं क्या करता हूं 180 से इसको 170 कर देता हूं आपने वहाँ पे बहुत बड़ी गलती कर दे अब market 180 आ गया आपको trigger कटा नहीं और वहां से market direct 160 150 चला गया तो आपको फिर 10 point का जादा loss हुआ और अगर आपने stop loss हटा ही दिया तो और जादा losses हो जाएगे तो यहाँ पे आपका position में जो loss में नहीं दिखेगा इस सर इसमें emotions और psychology नहीं लगती है बिल्कुल इसको number से मतलब है तो यहाँ पे हमारा psychology का कोई use ही नहीं है अब चलो मैं आपको क्या करता हूं इक कवाल और है सब्सक्राइब है बिल्कुल ना फिर high and low तो हमारा चींज हो जाएगा डेली time frame पे high and low कुछ और होगा impulse का और five minute time frame पे high and low कुछ और होगा impulse का time frame बहुत जादा माहिने रखता है अभी देखो आपको एक चीज़ देखाता हूं time frame माहिने क्यों रखता है अभी आपको यहाँ पे five minute के time frame पे क्या result दिख रहा है कि आपको जो profit है वह 8000 का और maximum drawdown कितना है 2000 रुपेगा अब मैं क्या करता हूं इसका time frame कर देता हूं 15 minute के time frame ठीक है तो या तो result बहुत खराब हो जाएगा और यानि तो result बहुत अच्छा हो सकता है ठीक है अब यहाँ पे हम देखते हैं अब आपको यहाँ पे देखो trade बहुत जादे बनने लगे अब हम देखते हैं नीची result इसका क्या बना है अभी आगर आप इसको five minute के time 15 minute के time frame प ठीक है लेकिन इससे पहले जब हम इसको five minute time frame पे यूज कर रहे थे तो उस condition में हमारा maximum drawdown कितना था 2,000 यहाँ पे आपका maximum round 2,000 बढ़िया तो इसकी accuracy थोड़ी सी खराब हो गए और प्लस वहाँ पे 8,800 का profit था यहाँ पे 7,600 का है और accuracy यहाँ पे 41% आगई पहले 52% थी अभी यह 15 minute के time frame पे तो अभी यहाँ पे गलती क्यों होई गलती इसलिए होई क्योंकि यहाँ पे हमारा range लेता हूं कितने point का मानलो 500 point का range लेता हूं ओके और जो हमारा target होगा वह 60 point का यह 100 point का इसके हिसाब से देखते हैं क्या accuracy दिखा रहा है फिर यहाँ पे हम इसको backpist करकर के check करेंगे कि कि किस time frame पे कितने point का अब देखो यहाँ पर ओवर और loss में आगे अब यहाँ पे जो stop loss को change करके फिर देखते हैं कि क्या result देखता है stop loss target को तो हमें यह बार बार चेक करके देखना पड़ेगा कि exactly कितना हमारे को यहाँ पर profit हो रहा हमारा अब यहाँ पर देखो तो loss और जादा बढ़ गया है ठीक है तो इसका मतलब क्या हो रहा कि 15 minute के time frame पे जो हमने यहाँ यहाँ पर रेंज को set है वह हमारा रेंज भी गलत है और पलस हम target और stop loss को गलत चूज कर रहे हैं ठीक है तो एक काम करते है हम यहाँ पर रेंज इसका डालते है 700 पॉइंट का यहाँ इसको हम डालते है 800 पॉइंट का वेट यह display में क्या हो गया टावित गव्याद टावर कि कि नहीं हम हमगा मैं अगी मैं आकांग आप है अं honestly ओ你說 high अब अवाइप को देखा यहां पर रिजल्ट क्या हो गया हमारा चेंज हो गया था ना वो रिजल्ट इस वज़े से चेंज हुआ क्योंकि हमारा रिंज टार्गेट स्टॉपलो सब गलत हो गया तो इसको मैंने पूरा टाइम देखकर बैक टेस्ट करके देखा कि किस टाइम फ्रेम पे हमारा पर्फेक्ट रिजल्ट आ रहा है तो वह थ्री मिनट फाइव मिनट पर पर्फेक्ट दिखा रहा है और अगर आप इसको 15 मिट के डाइम फ्रेम पर यूज करोगे तो आपके ट्रेड भी बहुत कम बनेंगे इंट्राडे में आपके बहुत कम बनेंगे क्यूंकि 15 मिट में आपको उतना रिंज ही नहीं मिलेगा इस वज़ों से एक चीज़ और जानना था जैसे ब्रोक्रेट चार्ज होता है इसमें भी फर्क पड़ता है बिल्कुल फर्क पड़ता है आपको एक चीज़ और पता होना चीए एक बार मैं आपको बता देता करने के लिए हमारे पास ब्रिच का यूज होता है और ब्रिच के साथ साथ हमारे को आपको एक प्रोवाइड करता है तो अब उस अलग अलग पैसे चार्ज करते हैं जिरोधा आपको देना परेगा पैसा कि exactly वो कितना रुपया चार्ज कर रहा है आपको उस हिसाब से फिर आपको वो पैसा पे करके API की लेना परेगा और उस API के थुरू डेमेट अकाउंट इस से कनेक्ट होता है और वो जो सीगनल दे रहा है वह आपकी डिमेट अकाउंट में पट्रांसफर होता है ए ठीक है रेक और है यहांति थोड़ा सा आपको करना पर्फिक चीज मिला तो उसमें आपको यह सब चिजiqué करना परेगा देखो अब आगर आप बोले हुए कि हम एक को क्या कि API की जो है ना API के लिए मैं पैसा नहीं पे करूंगा किसी ब्रोकर को तो एक है जो आपको फिरी में API की भी प्रोवाइड करता है जिसके लिए आपको पैसा नहीं लेगता वह एक लाइस ब्लू ही एक स्टॉक ब् आगेगा तो यह चीज़ है बाकि आप पर मर्जी करता देखो अगर आपको प्रॉफिट हो रहा है तो आप 2000-3000 देने में उसमें फिर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है कि अब यह मैंने अभी जो है ना एक हफ्ता पहले इसको पूरा का पूरा डिजाइन करवाया है बट ज यहां तक मैंने इसका सिगनल देखा जहां तक मैंने इसको अभी तक पूरा बैक टेस्ट किया अब यहां पर इंबॉड़ेंट है कि यह चीज़े इतना परफेक्टली क्यों काम कर रहे यह आपको पता होना चाहिए कि क्योंकि इसके पीछे जो लॉजिक है न वह इसलिए मैं लॉस्ट करता हूं इस वज़े से मैंने इसी लॉजिक का अलगो बन वाया ठीक है अब इस अलगो को आप लोग भी यूज कर सकते हो बट डेखते हैं अभी जो अभी देखो यहां पे जो भी कोशन आना उसको क्लियर कर लेते हैं क्योंकि इसके अलावा अगर आ इंडेक्स और फॉर इस्टॉक्स और यह इस्टॉक्स के लिए भी अप्लीकेबल बस इस टॉक्स का आपको रेंज पता होना चीह कि एक्जेक्ली वह स्टॉक्स में कितने पॉइंट का पूरे दिन में अगर मान लो इस टॉक में पूरे दिन में 5.10 या 10.5 आता है तो फिर है यहenth यह तो तो हो गया मतलब हमारा फिब्ट साइज फिक्स होना चाहिए उस टामफ्रेम के हिसाब से जैस आपका जो कहें ना अथर्ब जी fix होना चीए यह उस टाइम फेर्म के हिसाफ से अगर हम डेली टाइम से पर देख रहे हैं यह सर गुड्डू जी का है फ्री में देने वाले फोग क्या हमें अब बताओ मैं आपको कैसे दूँगा फ्री में दूँगा यार गिस करो इसको बनवाने में कितने पैसे लगे होंगे मुझे गिस करो कुई भी कुछ भी एक्स यज डाउन बतादो कितने लगे होंगे कि कुई बोली नहीं रहा है कि 10 के और थोड़ा आगे बढ़ो जादा हो गया कि इस इसको बनवाने में मुझे अब भी तक जो खड़ चाहें अच्छे यहां पर काफी सारे इसको बनवाने में मेरे को अभी तक जो खर्च है वो 55,000 रुपया है अभी आगे भी आने वाले क्यूंकि इसमें और भी चीज़े इंप्रूब्मेंट होगी तो उसी सबसे वह भी खर्च बढ़ेंगे इसमें पैसे मेरे इतने खर्च में और आप बोलते हो कि सर्फ फ्री में दे दो वा मेरे भाई नौलिस तो मैं फ्री में देता हूं उसके लिए तो आस तो कुछ चार्ज नहीं किया अब इज़े को कोश्चन किया था कि अगर आप इसको डेली टाइम फ्रेम पे लगा रहे ह हने देखेंगा तो वही measuresब लगा लगा कर एक बार फार करते हैं कि हमारे को कितने पॉइंट का रेंज यहां पर दिखता है यहां सबसे पहले हम क्या करेंगे इसका टाइम फष्रेम चेंज करेंगा मैं अभी क्या म agrees करूंगा इसको पूरे जेनुरी से देखूंगा ठीक ह का इसमें हमारे को कोई भी चेंजे नहीं करने हैं और जो हमारा टार्गेट होगा अगर मैने यहां पर गुंपर मैंने mask6-जायर जाला है तो हमारा 동안 मान लो मैं target को Sat कर रहा हूँ 250 पॉनिट का और Stop lost यहां depends कर रहाँ लेकिन लोस मैक्सिम ड़ाउं 13,000 गया overall आप हो profit में है no doubt आप हो profit में लेकिन आपके account में इसके हिसाब से trade करने के लिए कम से कम 25,000 रुपे होने चीए तो 25,000 रुपे लगा कि आपको शिरिफ 2000 का profit होगा 13,000 आपका एक time पर minus में जाएगा और फिर वो धीरे से profit में आएगा तो हमारा यहाँ पर क्या हुआ? range गलत हुआ target stop plus गलत plus range भी गलत तो हमारे को फिर यहाँ पर क्या करना पड़ेगा? range सही करना पड़ेगा अब लगा लगा कर आपको चेक करना पड़ेगा कि किस time frame पे, कितने range के साब से कितने point का actual target डालने के बाद हमारे को जो result मिल रहा है वो अच्छा मिल रहा है तो यह बस आपको यहाँ पर समझना पड़ेगा यह एक बार आप समझ जाओगे तो ही आपको यहाँ पर यह चीज परफेक्ट होगा जो मैंने अभी तेक इसमें backtest के देखो इसका result पूरा घडिया है तो मतलब यह यहाँ पर applicable ही नहीं है यहाँ पर हमें इसे use नहीं करना तो depend करता है आपको बस perfect range होना अच्छे तो मैंने जो bank nifty का analysis किया वो सबसे perfect 5 minute के time frame पे 100 point का spot पे target होगा और जो हमारा stop loss होगा वो 60 point का होगा और उसके बाद जो हमारा range होगा वो 200 भी ले सकते हो और 300 भी ले सकते हो दोनों range में हमारे को जो result दिख रहा है वो अच्छा result दिख रहा है अब ही देखो जैसे मैंने उसको change किया अब आपको आगया नहीं result कितने का profit दिख रहा है 24,000 रुपे का स्रीफ और स्रीफ एक lot में अब यह time frame daily ही ही है लेकिन हमने range ही change कर दिया बस अब इसका अगर आपको trade ही समझ नहीं आगा इतने सारे buy sell buy sell दिख रहे आप trade ही नहीं समझ पहोगे तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा इसका फिर आपका result भी change होगा just a second 5 minute के time frame पे मैंने इसको change किया अब इसके हिसाब से हम क्या करते हैं इसमें अपना setting डालते हैं setting में हम जाएंगे target हमारा 100 point का stop loss यह रहेगा range हमारा 200 point का रहेगा target तेह रहेगा मानलो रेंज मैं यहां पर डालता हूं 300 point का और मैं इसको okay करता हूं ठीक है अब हम इसका result देखते हैं result आप यहां पर देख सकते हूं total profit जो है आपका वह 21,000 दिख रहा है total number of rates 242 अब यहां पर हम क्या करते हैं इसका month भी change कर सकते हैं कि हमारे को जो result है न वो February से देखना है या March से देखना हटा हूं मैं Friday एक मार्च से okay करता हूं और फिर आप यहां पर रिजल्ट देखों अब यह से stop loss को अगर मैं थोड़ा से 40 कर दूँगा target हमारा सेम रहेगा तो यह maximum road on हमारा कम हो जाएगा यह अगर ज्यादा stop loss ही हुआ तो बढ़ जाएगा देखो लेकिन यहां पर हमारा stop loss कम हीट हुआ तो maximum road on हमारा कम हो गया और profit हमारा सेम है 17,000 का ठीक है तो इस तरीक से आप इसको चेक कर सकते हो यह हमारा क्या है मार्च से लेकर अपरिल तक का है ठीक और यह हमाने कितने क्वाइंटिटी में देखा है हमने इसको देखा सरीफ और सरीफ एक recykslot में अब मालो आपका ब्रोक्रेश भी कटेगा तो ब्रोक्रेश आपका पर ट्रेट जितना कट रहा है आप यहां पर लिख सकते हो marriage और पर ट्रेट पर ट्रेड रुकरत कट रहा है पंद ररक WAT के क्वाइंटिटी के साब पर सेंटेज यहां पर डाला था इस वज़े से वह गलत दिखाया है इंडियन डूपीज में डालूंगा तो फिर यह थोड़ा सही दिखाएगा कि इसमें अभी कुछ गलती है कि और और ब्रोक्रेज लगता है फिर प्रोफिट में आया ठीक है तो आप देखोगे यहां पर फिर आपको 10,000 रूपीस का प्रोफिट हुआ पूरे एक महिने में अब यहां पर गलती क्या हुई थी पहले मेरे से गलती यह हुई थी कि यहां पर जो हमारा ब्रोक्रेज लगता है पहली बात ही कि पर कॉंट्र देख़ेषर के typically तो आपका पर्सेंटेल काट्रिंण है एक कितना है एक पर्सक्राल देख रड़ो तो इस तरी के से हम इसको टेस्ट करेंगे इस तरी किसम इसको करेंगी और यह रिजल्ट है हमारा कब से कब तक का एक मार्च से अभी तक का मतलब 25 अपरिल तक पाक मतलब 19 इतना रुपे का आपको यहां पर प्रॉफिट हुआ है कि समझाए कि आपको क्लियर हुआ यह चीज कि यह सब्सक्राइब कि आपको हो जाएगा उसमें भी टैंशन नहीं है और प्राइस का क्या होगा प्राइस में आपको बता दोंगा डॉन धोरी देखो मैं यह चीज नहीं बोलता हूं कि यह चीज आपको लेना ही है यह मैंने बनवाया है यह चीज मैंने बस आपको शेयर किया है अगर आपको यह चीज लगता है कि हाँ इसको यूज करने के बाद मेरे को benefit होगा तब भी आप यह चीज लेना otherwise मत लेना क्योंकि मेरा यहां पर intention ऐसा नहीं है कि आपको कोई भी चीज देना जब बरदस्ती आपको अगर ट्रस्ट है फेबोनाची पे इस logic पे इस golden zone के logic पे तब आप इसको यूज करो आप इसको जो आपको जितना पैसे से लगा कर करना है उतने पैसे से आप इसको लगा कर करो एक मेना यूज करोगे आपको आपको यहां पर इसका result दिख जाएगा after one month आप खुद बोलो कि यह perfect है ठीक है और यह चीज मैंने भी first time बन वाया है तो इसको मैं भी यूज करोगा और साथ ही साथ जिसको भी यह चीज़े चाहिए होगी उसको भी मैं यह चीज़ दे दूँगा ठीक है अब इसका जो cost होगा वो one time cost नहीं होगा यह monthly basis पे cost होगा यह चीज़ मैं आपको पहले clear करता हूँ अगर कोई भी चीज़ इसको कोई भी लेता है तो यह monthly basis पर ही इसका price होगा ठीक है आपके यह खर्च क्या आएगा अगर आप मानलो कोई भी broker use करते हो उसका आपका API का खर्च आएगा अगर आप मानलो जिरोधा में trade कर रहे हो तो आपको क्या करना परेगा जिरोधा का API की लेना परेगा तब ही वह आप bridge के द्वारा trading view को connect करोगे पहला चीज़ तो जिरोधा जितने रुपे का API जेता है वह आपको pay करके लेना परेगा यह आपका पहला खडच आएगा दूसरा 775 रूपीज आपका cost है किसका bridge का जो की trading view से आपका teammate account को connect करेगा तीसरा जो जितने price में में आपको यह जिस दूँगा यह आपका monthly होगा यह आपको लगेगा अब आप यहां पर दो cost को हटा सकते हो एक ही cost आप यहां से बचा सकते हो पहला cost इसमें यह है कि आपका API का जो पैसा लग रहा है broker के पास वो नहीं लग करेगा उसके लिए आपको teammate account open करना पड़ेगा allies blue में क्योंकि allies blue ही एक ऐसा stock broker है जो आपको free में API की provide करता है खिक है अगर आप allies blue में अपना account open कर लेते हो तो आपको API की का पैसा बच जाएगा अगर आपको account open करना तो आप मुझे बोल देना मैं आपको account opening link भी दे बाकि आप वहां से open करके और बाकि जो आपको cost लगेगा जो मेरे को आपको pay करना पड़ेगा वह algo का वह और जो bridge का cost होगा वह आपको bridge वाले को देना पड़ेगा आपको मैं दिखा देता हूं spring share करके कि वह कितना रूपिया लेते हैं अब यहां पर आपको पता है एक और benefit है benefit कि वह भी मैं आपको बता देता हूं अब यह जो है ना एक हमारा bridge है stocks हो ठीक है इसको हम यह जो आपसे पैसा लेंगे एक हमारा होते हैं master account ओके और एक होता है उसके अंडर बहुत सारी account जिसको हम child account बोलते हैं तो अगर आप directly इसको bridge के थुरू तो आपको कितना पैसा लगेगा मैं आपको यहां पर दिखाता हूं 750 रुपीस प्लस GST पर मंथ यह लोग लेते हैं अब यह मेरा नहीं यह इनका bridge है अब देखो यहां पर आपको दिखेगा जो आपका main account होगा primary account उसमें आपको 750 रुपे लगेंगे और plus GST लगेंगे ठीक 75 लगेगा और वहां पर क्या होगी master account में जो order आ रहे हैं वही order आपके demate account copy trading से द्वारा जो आपने connect कहा ना उसमें वो trade copy होते जाएंगे अगर इसमें buy आया इसमें sell आया इसमें भी sell हो जाएंगे इसमें profit book हुआ इसमें भी profit book हो जाएंगे तो यह भी चीज़ है लेकिन आप लोगों के लिए ज्यादा बैटर है कि आप लोग डारेक्ट यह वाला ले लेना डारेक्ट ट्रेडिम होसे connect करना है क्योंकि यहाँ पे हम team कितना नहीं करें एक individual label पर करतें त ठीक है आई होब आपको यह चीज़े सब अच्छे से क्लियर हो गई होगी विन विल स्टार्ट विटल को ठीक है सबसे पहले तो आपको लेना पड़ेगा जब आप ले लोगे तो मैं आपके ट्रेडिंग होपे इस code को जो हमारा यह code है यह हमारा code है यह source code इसको कहते है ठी यही signal की साब से आपकी demote account में connect होगा तो उसके लिए आपको bridge से क्या करना पड़ेगा demote account को tradingview को connect करना पड़ेगा वो सब चीज़े मैं आपको guide कर दूँगा अगर आपको यह चीज़ चाहिए तभी आप जिनको चाहिए नहीं उसको बताने से कोई मतलब नहीं बनता चेंज किया तो profit loss में फर्क दिखेगा बिल्कुल दिखेगा आपको क्या करना पड़ेगा इसको एक setup पे आपको रखना पड़ेगा और पूरे महीने फिर उस setup पे trade करो फिर आप एक महीने क्या कर सकते हो बैक टेस्ट कर सकते हैं इसको मैंने एक strategy based बताया है इसका price अलग हो इसको बोलते है indicator based ठीक है जो आपको सिर्फ indicate करेगा selling का signal लाएं डिमेट अकाउंट में selling हो जाएगा यहाँ बैंग का signal लाएं डिमेट अकाउंट में buy भी हो जाएगा ठीक है तो यह चीज़ है आप अगर दोनों चाहिए तो आपको दोनों मिल जाएगा और अगर आपको स चीज़ है तो वह भी मिल जाएगा strategy based चीज़ है तो वह भी आपको मिल जाएगा what can be the best setup मैंने आपको बताया कि त्री मिनट के टाइम फ्रेम पर बैंक निफ्टी को यूज करो minimum range 200-300 डालो दोनों टाइम फ्रेम पर best result है अभी example भी दिखा देता हूं देखो मानो मैंने इसक कब से कब तक का एक मार्च से 19 मार्च तक का ठीक है अब यहां पर range क्या है 200 पॉइंट का golden जून ठीक है stop loss target हमारा सही है यहां पर उसके इसाब से जो हमारे पास result आया वो यह result आया 10,000 का profit एक lot में अब यहां पर अगर मैं 2 lot कर देता हूं तो हमारा profit automatic बढ़ जाएगा अब अब मैं क्या करता हूं यहां पर जो हमारा capital है उसका quantity में 30 कर देता हूं और brokerage में भी हटा देता हूं brokerage मैं अभी नहीं जोडता हूं ठीक है और मैं okay करता हूं अब जैसे मैंने okay करा तो आपका देखो profit यहां पर भी डायक डवल हो जाएगा ठीक है दो lot में अब अगर मान लो आपको इसका setting change करना है आपको इसको क्या करना setting यहां पर ध्यान देखो बस आपको यही चीज़ का ध्यान लगना अब अगर मैं इसका range 200 point कर दूं 5 minute के time frame पे तो हो सकता है कि इसका result और better हो जाए या थोड़ा सा खराब हो जाए but overall रहोग रहना उसके हिसाब से हमारा पर्फेक्ट नहीं है तो range हमारा यहां पे 300 point ही set करना पड़ेगा इसलिए मैं गया रहा हूं कि आपको यहां पे range अपने हिसाब से कम ट्रॉडाउं था 8000 का लेकिन अभी एक 11000 का ट्रॉडाउं हो गया कोई बात ही लेकिन अभी भी आप और वर्वल प्रॉफिट में ही हो अब ठीक है अब यहां पर मैंने क्या था रेंज पस क्या किया था सिंपल सा 300 के जगब अभी यह 300 है अब इसका रेंज में 200 भी कर सकता हो अब यहां पर हमारे क्या होगा या तो खराब होगा देखो यहां पर आपको क्या है 27000 का प्रॉफिट है एक सो और सट्रेड हैं लेकिन आप मैक्सिम ड्रॉडाउं कितना हो गया 20,000 का तो मतलब इस पर ट्रेड करने के लिए आपके अकॉंट में मिनिममम 30,000 रुपे होन इकाला है वह यह कि 300 पॉइंट का रिंज डालो ठीक है टार्गेट डालो 100 पॉइंट का स्टॉप डालो 40 पॉइंट का टाइम फ्रेम डाल दो अब जिस महीन से आपको देखना सब आपको देख जाएगा ओके कर दो आपको यहां पर रिजल्ट दिख जाएगा इस तरीके से से यह वर्क करता है अभी आप 355 परसेंट के रिटन में हो क्योंकि आपको जो कापिटर रहना वो सिरिफ 10,000 था इस यहां पर देखो 10,000 है तो कम से गाम आपके पास अगर आप यहां पर टेड कर रहा तो भाई 20-25,000 तो आपके पास कोना ही चीए अगर इतना नहीं है 10,000 ह तो फिर quantity size जो 30,000 उसको आपको 15 करना पड़ेगा यह भी important चीज़ है अगर मैं यहां पर 20,000 डाल दिया तो फिर यहां पर हमारा result चेंज हो जाएगा बस यहां पर हमारा percentage देखोगे तो profit भाई है loss भाई है अब 20,000 है तो 11,000 हमारा क्या होगा जाएगा और 9,000 बचेगा तो उससे हमारा अगला trade होगा अब यहां पर चार्ड भी दिखेगा सब कुछ का accuracy 38% सारी चीज़े आप यहां पर backpist कर सकते हो कि आप अभी आपको clear हुआ होगा समझ आए क्या कोई डाउट इसमें को कि कुछ को कि कुछ को बिल्कुल आप system में बंद कर सकते हो पॉसिबल है वो चीज़ आप देखो यहाँ पे एक दीन चोरो आप अगर यह बोलते हो ना कि मेरे कोई अब हो ब्लब करो हुआ है इसका मतलब यहोगा क्या मेरा इंटिर्म होगा वो से 10 बज़े के budget-वीच मेंध्ष दिखेंगे maximum drawdown 9000 का और जब हम इससे पहली रिजल्ट देख रहे थे तो maximum drawdown 11000 का था तो हम यहां पर क्या चीज़ समझ मैं कि जब हम 10 बजे के बाद entry कर रहे हैं तो हमारा maximum drawdown कम हो रहा है तो मतलब result थो रहा better हो रहा profit भी कम हो रहा कोई बास नहीं है लेकिन maximum drawdown भी कम हो रहा तो आप यहां पर वह भी चीज़ सेट कर सकते हो पलस आप चाहते हो कि मेरे को entry system जो है ना दो बज़े तक ही चाहिए दो बज़े के बाद हमारा कोई भी ट्रेट सिस्टम पर नहीं रहना चाहिए दो बज़े यह भी चीज़ पॉसीबल है ठीक है और कोई डाउट इसके लवा और कोई डाउट फियर हुआ या सब लोगों कोई डाउट है तो पूछ लीजे और देखो अब जिसको भी यह चीज़े चाहिए वह मेरे को वर्ट्सप पर मैसेज कर देना मैं आपको इसका प्राइसिंग क पूरा डीटेल भेज दूँगा अब देख रहे ना अगर आपको लगता है कि सही है तो आप ले लो वरना को इसमें पर मैसेज कर देना ठीक है अब मैं आपको इस टॉक्स कर दिखा देखा हूं जिसमें अच्छा मोमेंटम होता है थोड़ा वह स्टॉक बताईएगा मुझ सब्सक्राइब कर देखा है एंच्छ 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 तो हमारा सिग्मेंट वाना इसकी बात कर रहे है क्या है है ठीक है थ्री मिनिट के टाइम फ्रेम पे हमारे को इसमें देखना पर एगा क्योंकि इसमें मैंने स्ट्रेजी सेट किया है एंसी एक्स अब हमारे को आप मुझे पहले आप यह बताओगे कि इसका रेंज क्या होता है कितने पॉइंट का इसमें टार्गेट इस एवरेज मिलता है और कितने पॉइंट का इसमें इस टार्ड़ इस टॉपलोस है इस पर्टिक्लर में तो अराम से मतलब इसमें टार्गेट और स्टॉपलोस कितने पॉइंट का अवरेस कितने पॉइंट का टार्गेट यह दे देता है अप्रोक्स 10 पॉइंट का टार्गेट लेकर चलते हैं फिर पांच पॉइंट के साथ लेकर चलेंगे और डेट मैं आपको यह जो है ना एप्रोक्स तीन महिने का दिखाऊंगा तब बेटर डिजल्ट दिखेगा एक जैन्वरी से ओके और रेंज कितना होता है अवरेज इसका हाई एंड लो हाई एंड लो एवरेज कितना है अब यहां पर हमारे को रेंज डाल के चेक करना पड़ेगा ठीक है अब यहां पर यह यह कितने बज़े ओपन होता है ताइम भी थोड़ा हमें यहां पर ध्यान देना है कि 9 15 और क्लोजिंग इसका एंट्री करते हैं और एक्जिट जो हमारा होगा वह तीन बज़े से लेकर तीन बज़ के 15 मिनट तक एक्जिट होगा ठीक है कि रेंज इसका जो है आपको पर्फेक्ट ढूंड कर मुझे बताना पड़ेगा इसका रेंच गलत हो रहा है अगर आप इसका मुझे रेंज पर्फेक्ट बताओगे तो इसका रिजल्ट भी पर्फेक्ट दीखेगा क्योंकि कोई भी ऑप्शन स्टॉक का कभी भी दिखा सकता है कि भाई या सेल में कॉल्पूट या कॉल भाई हर समय इमिरेटली रेंज फाइंड़ करना मुझ्टिल है नहीं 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 मैं आपको यह कह रहा हूं कि आपको जो रेंज होना चाना उस स्टॉक का हाइड लो होना चाहिए मतलब मान लो आप एक को एक रेंज बग इसको निकालने का एक तरीका भी होता है वह एनसी के वेबसाइट से निकल जाता है मान लेते हैं मैं एक रिलाइंस का एक स्टॉक लेता हूं ठीक है तर्टाप मोटर्स में देखते हैं एक बड़ लगा कर ठीक है और इसको हम लगाएंगे 15 मिनिट के टाइम फ्रेम पे ठीक है 15 मिनिट के टाइम फ्रेम पे हम इसमें लगा है तो यहां पर जो मार्केट में हमारी को एवरिज आ रहा है पॉइंट यह जो हमारा फॉर्स ट्रेड में टार्गेट हिट हुआ है तो कितने पॉइंट का हुआ है अप्रोक्स 18-19 पॉइंट का ठीक है मतलब हम यहां प अपका मैक्सिम्म ड्रोडाउन जादा है तो हम सेटिंग में जाते हैं अब यहां पर हम क्या करेंगा सबसे पहले रेंज को सही करेंगे अच्सी पॉइंट के रेंज के साब से हमारा रिजल्ट था लेकिन इतने पॉइंट का तो यह रेंज होगा नहीं रिंज हम कंसे रिग करते हैं इसके हिसाब से हमारे को क्या रिजल्ट दिखा रहा इसके साब से रिजल्ट यह ठीक है अब देखो एक चीज़ और आपको यहां पर समझना पड़ेगा कि यह हमारा स्टाइल है यह कुईंटिटी कितना है सो अगर हम रिलाइन यह टाटा मोटर्स की बात कर रहें तो हमारे को यहां पर क्वाइंटिटी पर भी डिपेंड करता है अब मालोग नोसोपचास ना चलो नौसोपचास क्वाइंटिटी के साब से अगर हम इसको देखते हैं तो उसके साब से हमारे को रिजल्ट दिखाएगा जो आपका टोटल प्रॉफिट होगा वह 34,000 रुपीज का होगा टोटल 17 ट्रेट्स बने हैं और आपका जो एक्कोरिस यह वह 58 पर सेंट है और मैक्सिम डॉडाउन 22,312 रुपे का है ठीक है और पर ट्रेड में जो आपका एवरिज प्रॉफिट हो रहा हो रहा है तो आपक यहां पर 22,000 का हो रहा है तो आपकी कैपिटल जो है ना मिनिममम यहां पर कम से कम मिनिममम आपको जो कैपिटल होना चाहिए ना वह इस स्टॉक में ट्रेड करने के लिए पाच हजार पचास हजार होगा तब ही आप इस मैक्सिम ड्रॉडाउन को संभाल पाओंगे क्योंकि अगर 20,000 रखे और 22,000 आपका तो अकाउंट ही निगेटिव में चला जाएगा तो अगर आपके पास पचास अजर कैपिटल है तो 22,000 अगर आपके पास चला भी गया 25,000 चला भी गया फिर भी 25,000 रुपे आपके अकाउंटें बचेंगे जिससे आगी के ट्रेड होंगे त सब स्टोंक्स के पहले तो आपने His Moment मalumकर रहें कि कितना मममेंट होता है interwngers सबसे पहले आपको उसका average movement जैसे की मैंने इसक rescue ability Adventure जो मैंने stop loss जाला वो दस पॉइंट जो ब्याडलovan जो डाला पचर पंटिल giàओं अगर मैं जैसे यहां पे इसका average range 50 कर दूँगा हमारा result automatic change हो जाएगा अब या तो बैटर हो जाएगा या तो खराब हो जाएगा तो अभी देखो यह इसे मेरे पास सब्सक्राइब होती है नहीं ना आप वैसे हाथो हाथ निकाली नहीं पाओगे ना बहुत यह अगर यूज करना तो आपको पूरे एक महीने यूज करने परेंगे और उस एक महीने आप तभी यूज करोगा जब आपको उस जो अपने स्क्रिप लगा कर उसमें रेंज डाल कर reflex डाल गर रगेःट डाल कर बैक टैस्ट किया जैसे मैंने अभी क्या किया टाटा फलाक नीश में तो मतलब क्या हुआ कि तीन महीने में जो मेरा एवरेज प्रॉफिट बना वह 29,640 रुपे का बना है और मैक्सिम डॉड़ाउं 17,000 रुपे का गिया है एवरेज प्रॉफिट मेरे को इतने रुपिस बन रहा है तो अब आप इस स्टेडेजी को देखके आपको यह लग रहा है कि यार इतना अच्छा इसका रिटन है एक महीने में कितने महीने में मैंने आपको यह भी देखना पड़ेगा हमारे को पहले यहां पर एक जनवारी से अब यह देखो ना कि आपके टूटल नंबर ऑफ प्रेड कितने आया है तो मतलब यहां पर यह हो रहा है कि आपको जो यहां पर प्रॉफिट हो रहे हैं वह नंबर ऑफ रहे और कितने दिन में सारे तीन महीना में 15 ट्रेड मिला मतलब सब्सक्राइब करें अब आपके बात पर इस कंडिशन में आपको यह अतना बैनिफिशल नहीं हो क्योंकि आलको आप यह वाला तभी यूज करोगे जब आपको पूरे महीने इसको कंसिस्टेंसी के साथ यूज करने अब हर डेली अगर आप अपना स्क्रिप्ट चेंज कर रहे हो तो फिर वह नहीं हो और यह स्टॉक के लिए फिर अतना बैनिफिशल भी नहीं होगा यह सर कर सकते हैं चाहां पर आपको इतना ही ट्रेट्स मिलेंगे अटमेटिक वाइओ अगर आपको इसको ट्रेड करना इंट्राडे में तो आपको देखो सबसे पहले अपको एक चीज समझना परेगा कि यह जो मैंने अभी लॉजिक आपको पूरा का पूरा दिखा है मैं कहां प पॉर्ट के चाट के हिसाब से हमारा प्रीमियम का चाट डिफाइन कर रहा है जो हमारा दो सो पॉइंट इन दमनी का कॉल या पूट को बाय और सेल करेंगा मार्केट में करेक्ट ना अब अगर आप इसको क्या सिग्मेंट में लगारो मानलो आपने क्या करा किसी भी एक टाटा में लगाया अब आपको उसके ओप्सेंस में ट्रेड करना है इंट्राडे में आप यह पहले यह क्लियर करो उसी ट्रेइश को ही इंट्राडे में करना है तो फिर आपका टाइम फ्रेम फाइब मिनिट या थ्री मिनिट का होगा आपको रिंच पता होना चीए उस रि तो फिर वापस से मार्केट पांच पॉइंट का मूव करता है और कभी नहीं करते तो नीचे दो पॉइंट जाकर जो पांच पॉइंट ऊपर गया फिर वापस पांच में नीच आ गया तो वहाँ पे स्टॉपलस हो गया यह आपको अगर पता चल जाएगा तो आपको एक तीन चीज़ पता करना है बस पहला उसका रेंज दूसरा स्टॉपलस और टार्गेट कितना आपको सेट करना है वह सेट करके देख लिए अगर आपको रिजल्ट बैटर दिख रहा है आप उसको कल से कंट करने वालों तो वहां पर हो चीज़े की थोड़ी से दिक्कत हो जाईगे है कि तो आपको रेंज पता करना Kle aquell टांका करने के बाद कितना पॉइंड करना द्रॉट करना वह को करना और उसके बाद फिर आप उसको आर्लब असको और सेट कर देजेंaj यह बना जारा एक सजेस्टन है यह आपने अपने यह बनाया है साथ साथ में आप एक ऐसा भी बना दीजिए ना इंडिकेटर जो जा कोई मतलब आमीन जो कोडिंग करते हैं उनको बोलके कि भी जहां पर वॉलियूम् जगर एक हिसाब से कि अगर यह वालियूम पर यह बाई ह कोडिये ऐसे तो बहुत सारी लॉजिक एस्टेशी है इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है बट मेरा क्या किया करता हूंना मेरे उसी चीज़ पर होता है अब वोल्म को मैंने उतना यूज किया नहीं है तो उतना मेरे को उसके बारे में नालेज की कि अब बताओं कि इतना होग बोल्डें जोन का और जिसमें में तो फिर आपको बनवा दूंगा आप मेरे को स्टेंडर्ड दिविएशन का और यह सर्ज है वो एक चरंदीर कपूर है उन्होंने निफ्टे का भी इकाला था चौविस पच्छिस ना चौविस हार साथ सौन अपन और उन्निस जार तींसट शिया नगर लोग लिए यह पूरे साथ निफ्टी की वही इसके उपर न जाए क क्या नाम बताया सर आपने क्या नाम बताया सर आपने चरंच चरंच चरंजीत कपूर यह से उनका यूट्यूब लिंक है क्या नहां उसमें है कुछ वाई आईटी के है ठीक है वो जो भी हो उसके वारे मुझे उतना पता नहीं है हो सकते हैं वाकि वो सब चीज़े तो आई डान नो मेरा यहां पर जो चीज़े आपको बताना था वो मैंने आपको बता दिया वो समझ आया क्या सब लोगों को हाजी आत्पर सोव इंट्री होगा और एक्जिट होगा अब वो जो इन्ट्री हो रहा है वो जो अलोग्याइट पे ग्र्म होगा या तो टार्गेट पे और स्टोपलस पे एक्षित होगा बस हां यह जो मैंने आपको बताए कि आपने पूरा नहीं देखाए लिए इसका में आपकी station करूँ गार और जैसे वहारा पे सिगनल आने स्टार्ट हो गें अब आपको क्या करना है ट्रेडिंग व्यों को अपने डीमेट अकाउंट से करने के लिए हर एक broker के पास एक API की होता है तो API की जो होगा ना वो आपको उनसे लेना परेगा और उसके बाद आप उसको bridge के थूरू connect कर सकते हो और जो भी आपका वहाँ पर ट्रेड्स आएगा वह डारेक्टि आपके डिमेट अकॉंड में बाइएंसेल करना स्टाट कर देगा तो यह तो फिर आपका इसली हो जाएगा आपका API की का पैसा पर नहीं लगेगा वह आपको फिरी में API की मिल जाएगा जो चीज है वह आपको मैंने बता दिया आप जिनको भी लेना है यहां पर मैंने आपको नंबर बता दिया एक बार आप कॉल कर लिए या मैसेज कर दीचेगा मैं आपको यह चीज है ट्रेडिमों पर सेट कर दूंगा हां अपस्टॉक में भी यह चीज अपलेबल है तो अपस्टॉक वाले फिरी में नहीं देंगे वह पैसा लेंगे आपसे तो वह आपको पे करना परेगा उनसको आप करके API की ले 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 ना फिर API के थुरू हम ब्रिच के हो और ट्रेडिमों को कनेक्ट कर देंगे डिमेट अब को ठीक है तो जो भी एक बार पता कर लेना कि अप्स्टॉक कितने लेते एंचल वन का मुझे पता वह 2000-2000 के बीच में लेते हैं जरोधा का भी पता है 2000-500 के बीच में लेते हैं अब बोलिया इसका एक्कुरेसी कितना परसेंट है एक्कुरेसी से ज्यादा इंप्वर्टेंट होता है आरर मैंने आपको एक्कुरेसी भी अभी दिखाया था आपने धियान नहीं दिया थी फिर से दिखा देता हूं देखो अश्यक्ति परसेंट ना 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 असी शत्तर परसेंट इसके एक्कुरेसी निया इसके एक्कुरेसी 40-50-52 परसेंट ही है बट इसका आरर जादा है देखो आप पहले इस चीश को समझो थोड़ा सा की मार्क रिस्क डिवार्ड रेसियो एकुरेसी से ज्यादा इंपोर्टेंट होता है रिस्क डिवार्ड रेस्यों ठीक है एकुरेसी अगर आपकी 40 परसेंट है लेकिन फिर भी आप जो चार ट्रेड में प्रॉफिट कर रहे हो न उसमें आपका प्रॉफिट हो रहा दो-दो-सो पॉइंट का और जो छे ट्रेड मे लॉस कर रहे हो उसमें आप लॉस कर रहे हो 30-30 प्रॉफिट में हो 40 परसेंट एकुरेसी के साथ ही तो आपको वह चीज़े समझना पड़ेगा ठीक है अभी देखो मैं आपको दिखाता हूं अभी मैंने इसको यूज करा था 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे या आप इसको 3 मिन एक तो गलत है तो हमारे को आप इसका सेटिंग में जाकर इसका रेंज सही करना परेगा सबसे पहले तो हम क्या करेंगे मिनिमम रेंज यहां पर यहां पर वह डालेंगे 300 पॉइंट का गोल्डेर्ट्ट जो सही रहेगा और टार्गेड जो हमारा होगा वह होगा मिनिममस भ हमारा होगा वह साथ पॉइंट का होगा स्पॉर्ट के चाट के इसाब से पर ओके करते हैं फिर यहां पर हमारे को यह रिजल्ट दिखेगा है अब हम इस पर देखते हैं कि एक्जेक्टली इसकी एकुरेसी कितनी है अब यहां पर जो है इतना बड़ा प्रॉफिट एंड लॉस आपको इसलिए दिख रहा है क्योंकि यहां पर जो कॉइंटिटी साइज है वह 950 का है जिससे हमें करना है 15 15 मतलब एक लॉट और कैपिटल यहां पर करना है हमारे को मान लू हमारे पास 20,000 है ठीक है 20,000 से जादा नहीं है ओके करते हैं अब यहां पर आपको रिजल्ट दिखेगा है ठीक है अब देखो आप हाँ वह कमिशन भी आप डाल सकते हूं हम वह भी डाल देता हूं लो ना पर ट्रेड में जो आपका कमिशन जाएगा ना वह कितने रुपिया जाएगा बाई 20 रुपे सेल बीस र प्रेड आपका जो है ना परोक्स पचास रुपे कटेंगा ब्रोक्रेज ओके करता हूं अब आपके प्रॉफिट से ब्रोक्रेज भी हट जाएगा देखो अब आपका जो टूटल प्रॉफिट यहां पर आया वह कितना आया 27,147 रुपे का टूटल नंबर ऑफ ट्रेड हमा अब से कब तक का इन्पूट में मैंने क्या डाला था यह रिजल्ट है हमारा एक फैवरेडी से अभी अप्रील तक का ठीक है तो यहां पर आप एक फैवरेडी से एक अप्रील तक 27,000 का प्रोफिट करोगा मतलब आप रोक्सारे तीन महीना का और शरिफ और सरिफ 10,000 के अब यहां पर इसको 30 कर दोगे तो आपका प्रोफिट फिर उससाब से बढ़ जाएगा अभी देखो यहां पर आप सारी चीज़े सेट कर सकता है स्टॉप लो सेम रहेगा अभी आपका प्रोफिट भी बढ़ जाया क्यूंकि आपका क्या कर दिया बढ़ा कर दिया देखो अब आपको जो प्रोफिट हो गया वो कितना हो गया दिख रहें आपको हां तोटल नंबर ऑफ ट्रेट्स 232 एक्कुरिसी सेम रहेगा और बन इस तो तुरी का हो गया और 25,000 आपका मैक्सिम डॉडाउं गया तो मतलब आपके अकॉन में मिनिमम जो है ना अगर 25,000 डॉडा चाहिए तैकि 25,000 अगर चले भी गया फिर भी हमारे अकॉन में कुछ पैसे होने चीए 15,000 जिससे हमारा दो लट बाइंड से होगा फिर हमारे को यह परफेक्ट रिजल्ट दिखा है पिछले तीन महीने का एवरेज टेट का जो प्रॉफिट हो रहा वो 331 हो रहा है और यहा प्रॉफिट आ गया समझाया तो इस तरीके से यह वर्क करता है और कोई डाउट को जो भी वह शेलंदर जी बता रहे थे ना एक आदमी के बारे में क्या उनसे मैं का नंबर ले सकता हूं किन से हैं कि शेलंदर जी को कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप ले लीचे कि श्राइनल जी आप ग्रूप में है भी हाँ है तो आप नंबर देंगे तो तो तुरह मैं आपसे समझ के वह मुंता आप देर लेता हूं ची रहाए शिक्ष्ट फ्री देर दबल से हाँ हाँ ठीक है ठीक है ना हाँ रिकॉर्डिंग भी मिल जाएगा थैंक्यू स्वर्डि पर ऐता है कि थे एक स्चों आपको फ्रीड करने का जो तरीका ना वह आपको टेस्ट करना पड़ें कि कितने पॉइंट का रेंज होता है अगर आपको एक्जक्ट रेंज निकालना है तो NST के website पे जिस भी stock का या जिस भी index का आपको निकालना है वहाँ पे जाना है आपको उसका क्याना पिछले एक साल का historical data मिलेगा historical data में क्या होता है आपको high and low दिखेगा कि इसने इतने तारीक को इतने का high लगाया और इतने का low लगाया high and low का difference निकाल देना है और उसका आपको average निकाल देना है तो आपको average range पता चल जाए कि कितना दीन भर में वह move करता है इसका में एक proper video बनाकर आप लोगो को दे दूँगा जिससे आप लोगो को पता चले है कि हम किसी भी stock में अगर इसको लगाना चाहें तो उसका range कितना इसका रिजल्ट पर आप देख रहा हूं ना 200 से 203 200 से लेकर 300 के 20 में अच्छा दिखा रहा है अगर मैं इससे ज्यादा कर दूँगो या इससे कम कर दूँगो रिजल्ट खराब आ जाएगा तो इसलिए मैं आपको बोल रहा हूं यह चीज है ठीक है ना और कोई डाउट ठीक है बाकी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना नंबर दे दिया आपकी अगर और और कोई डाउट होंगे तो उसको हम लग वहाँ पर कि नहीं मोबाइल पर काम करेंगा ना लैप्टोप लेनी की ज़रूरत नहीं है बस हमें ट्रेडिंग हुए उसको कनेक्ट करना है और जिनके बस लैप्टोप नहीं है उसके लिए एक और हो जाएगा वह इसली कर सकते हैं उसमें कोई इश्यू नहीं है हम इसको अप स्कॉप मैं लिंक नहीं करें हमən इसको में ट्रेडिंग वह पी लिंक करें और क्रेडिंग ईए तो हमरे को ट्रेडिंग को आप स्डेडिंग करना पड़ेगाई तो अब coordinated मैं मतलब नए नहीं तो चल्खन 25 नहीं होगा हमारे को अब स्टोंग को जो हैना एक बीज में मेरे मिडियम होगा pleas से कनेक्ट करना है युजह पिरिज से कनेक्ट करना है अब सको और वीज को कनेक्ट करना है ट्रेडिंग घुरीट्ज होगा और ट्रेडिंग हुए जो सिखना लाएगा वो ब्रिच के दोवारा डारेक्ट हमारा जाएगा डीमेट अकाउंट में यह इस तरीके से पूरा चैनल काम करता है है ठीक है तुप सब्सक्राइब कि एप यह की के लिए है कि एप यह